हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल गॉड क्लासेस पर। तो बच्चों उम्मीद है कि आप लोगों ने अपनी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कर रखी होगी और बोर्ड एग्जाम के लिए आप बिल्कुल अच्छे तरीके से प्रिपेयर हो चुके होंगे। तो अब टाइम है एक टेस्ट लेने का, जो ऑलरेडी मैंने आपको शॉर्ट्स के थ्रू बता भी दिया था कि आपने Practice Paper एक करना है जो कि आपको गॉड क्लासेस की ऐप के ऊपर मिलेगा। फ्री स्टडी मटेरियल में जाओगे, practice paper applied mathematics session 2022-23 के नाम से वहाँ पर आपको मिलेगा। अगर वो आपने डाउनलोड कर लिया है, सॉल्व कर लिया है, तो इस वीडियो को आगे आप देखो, अदरवाइज वीडियो को यहीं पर लीव कर दो। पहले आप डाउनलोड करो, डाउनलोड करने के बाद उसको आप देखो पहले Sample Paper को और उसको प्रैक्टिस करो। प्रैक्टिस करने के बाद फिर ये वीडियो के साथ मैच करो कि आपके आंसर कितने सही हैं और कितने गलत हैं। तो हम यहाँ पर पूरा सॉल्यूशन उसका करने वाले हैं ताकि आपको क्लियर हो सके कि आपने कहीं पर कुछ मिस्टेक करी है या नहीं करी है, या आपका सब कुछ बहुत बढ़िया से चल रहा है। अगर मिस्टेक करी है तो बिल्कुल पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। अभी आपके पास एक दिन और बचता है, पूरा 10 तारीख आपके पास है, तो उसमें आप जो जो टॉपिक आपके ऐसे हैं जो वीक रह गए हैं अभी भी, उसको आप भी प्रैक्टिस कर सकते हो, उनके फार्मूलाज रिवाइज कर सकते हो, उनके कंसेप्ट को रिवाइज कर सकते हो, ताकि आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम एग्जाम में ना हो। और बाकी सारा का सारा कंटेंट आपको पता है चैनल के ऊपर ऑलरेडी अवेलेबल है। जो भी आप करना चाहते हैं, आप एमसीक्यू करना चाहते हैं, केस स्टडी करना चाहते हैं, आप रेगुलर videos देखना चाहते हैं, वन शॉट देखना चाहते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन videos देखना चाहते हैं, सब कुछ चैनल के ऊपर अवेलेबल है। और I hope आपने उसका पूरा पूरा बेनिफिट उठाया होगा और अपनी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से आपने करी होगी। तो स्टार्ट करते हैं हम। जो पहला हमारा सेक्शन है, आप जैसे आपको पता है कि सेक्शन ए के अंदर एमसीक्यूज़ है, तो एमसीक्यूज़ में आपको कोशिश करनी है जितना जल्दी से जल्दी आप एमसीक्यूज़ को कर सको उतना जल्दी से जल्दी करें। इसमें आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। सबसे पहला जो एमसीक्यू है उसमें कहता है कि A and B are invertible matrices. A और बी दोनों इन्वर्टिबल मैट्रिसेस है, मतलब इन्वर्स उसका निकल सकता है। Then which of the following statement is not correct, इसमें से कौन सी स्टेटमेंट गलत है वो आपको आइडेंटिफाई करना है। तो जो पहली स्टेटमेंट है उसमें कहता है कि adjoint of A is equals to determinant of A into A inverse. तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो ए इनवर्स का फार्मूला होता है adjoint of A divided by determinant of A, तो उसी को ही चेंज करके इसने यहाँ पर ये लिखा है, मतलब ये स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है। Determinant of A inverse is equals to determinant of A का इनवर्स। अब यहाँ पर डिटरमिनेंट क्योंकि एक नंबर होता है, उसकी इनवर्स का मतलब है उसकी पावर माइनस वन है, तो यहाँ पर जब आप इसको लिखोगे तो किस तरीके से यहाँ पर ये लिखा जाएगा, यहाँ पर ये कहता है कि determinant of A inverse is equals to one upon determinant of A, क्योंकि ये नंबर है, ये पावर माइनस वन का मतलब है इसको रेसिप्रोकल में लाओगे तो ये नीचे जाके प्लस हो जाएगा, तो ये भी एक फार्मूला होता है, तो ये स्टेटमेंट भी करेक्ट स्टेटमेंट है। ए बी का इनवर्स अगर आप करते हैं तो पहले बी इनवर्स आता है फिर ए इनवर्स आता है, तो ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है। केवल एक ये स्टेटमेंट ऐसी है जो इनकरेक्ट है यहाँ पर, तो यही हमारा आंसर है, यही हमारा इसका सॉल्यूशन है कि ये स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट अगर चलते हैं क्वेश्चन पर, for any two by two matrices if A into adjoint of A equals to eight zero zero eight then determinant of A is equals to. अब आपको डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालने के लिए यहाँ पर ए तो दिया ही नहीं है, तो डिटर्मिनेंट हम कैसे निकालेंगे, इसके लिए हमारे पास फार्मूला होता है कि A of adjoint of A किसके बराबर होता है, A of adjoint of A ये बराबर होता है डिटर्मिनेंट ऑफ ए इंटू में आई। तो यहाँ से अगर आप 8 को बाहर निकाल दोगे, 8 आपने यहाँ बाहर निकाला तो आपके पास क्या बनेगा 8, और अंदर क्या बचेगा आपके पास 1001। तो इसको जब आप इससे कंपेयर करोगे तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए आ जाएगा आपके पास 8, तो आपके पास इसका जो आंसर है ये बनेगा यहाँ पर सी। उसके बाद अगर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले हम, यहाँ पर कहता है कि in an examination out of 1000 student, out of 1000 student 70% boys and 80% girls are passed. If total pass percentage was 76% then the number of girls. अब यहाँ पर आप देखोगे तो ये क्वेश्चन ना रेशो का नहीं है, ये क्वेश्चन एलिगेशन एंड मिक्सचर का है। यहाँ पर बॉयज़ हैं गर्ल्स हैं, दोनों को मिक्स करके उनकी पास परसेंटेज निकाली गई है, तो इसमें एलिगेशन मिक्सचर का कंसेप्ट आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप रेशोज वाले तरीके से निकालना चाहें, एमसीक्यू है, आप जैसे मर्जी निकाल सकते हो, आंसर बस ठीक होना चाहिए। लेकिन एलिगेशन मिक्सचर वाला तरीका हमें आसान पड़ेगा क्योंकि आपके पास 70% बॉयज़ हैं, 80% गर्ल्स हैं जो पास हुए हैं, तो 70 आपको यहाँ रखना है, 80 आपको यहाँ रखना है, और जो इनकी एवरेज परसेंटेज यानी दोनों को मिक्स करके जो हमने निकाला वो 76 है। तो बॉयज़ कितने हैं गर्ल्स कितनी हैं उसकी रेशो निकल जाएगी। तो यहाँ से अगर आप इसको सॉल्व करोगे, अब इस एलिगेशन मिक्सचर में पता है हमें कि इसमें से इसको माइनस करते हैं तो 80 माइनस 76 4 आ गया, और 76 माइनस 70 आ गया 6, तो रेशो आ गई 2 3। अब इसने पूछा नंबर ऑफ गर्ल्स, तो नंबर ऑफ गर्ल्स है यहाँ पर वाई, तो वाई किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वाई रिप्रेजेंट कर रहा है 3 को। रेशो का टोटल कितना है, रेशो का टोटल है 5 और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट है 1000, तो गर्ल्स हो जाएंगी 600। अगर बॉयज पूछ लेता तो बॉयज हो जाते 400। If x is a Poisson variable such that px equals to k is equals to px equals to k plus 1, then variance of x is. तो वेरिएंस आपको बताना है यहाँ पर x का। अब पॉइसन डिस्ट्रीब्यूशन में जो फार्मूला होता है उसमें e की पावर माइनस लैम्डा इंटू में लैम्डा की पावर होती है r, r की जगह आपको यहाँ पर दिया हुआ है k, तो लैम्डा की power k divided by k factorial, ये किसके बराबर है, e की पावर माइनस लैम्डा, लैम्डा की power k plus one divided by k plus one factorial. E की पावर माइनस लैम्डा कैंसिल, यहाँ पर आ गया लैम्डा की पावर k, इधर आ गया k फैक्टोरियल। लैम्डा की पावर जो k प्लस वन है उसको आप ऐसे लिख दो, लैम्डा की पावर k इंटू में लैम्डा, और जो k प्लस वन है उसको आप लिखो k प्लस वन फिर इंटू में k, यहीं पर ही रोक दो। K फैक्टोरियल से कैंसिल हो गया, लैम्डा की पावर k से कैंसिल हो गया, लैम्डा की वैल्यू आ गई k प्लस वन। अब पॉइसन डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर जो मीन और वेरिएंस दोनों ही लैम्डा होते हैं, तो यानी अगर लैम्डा की वैल्यू k प्लस वन है तो वेरिएंस की वैल्यू भी k प्लस वन है, तो ऑप्शन बना इसका हमारा बी।
क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में जाते हैं, कहता है if a matrix A is both symmetric and skew symmetric. एक मैट्रिक्स है जो सिमेट्रिक भी है और स्क्यू सिमेट्रिक भी है, दोनों ही क्वालिटी उसके अंदर है, तो ऐसा तभी पॉसिबल हो सकता है जब मैट्रिक्स जीरो मैट्रिक्स होती है। जीरो मैट्रिक्स सिमेट्रिक भी आप कह सकते हो, उसे स्क्यू सिमेट्रिक भी कह सकते हो। तो ऑप्शन बनता है इसमें हमारे पास, आ, A is a zero matrix, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बना हमारे पास सी। नेक्स्ट में कहता है कि two pipes A and B can fill a tank in one and half hours, one and half hours and one hour respectively. A pipe C can empty the tank in the two hours. If all the three pipes are open simultaneously, how long does it take to fill the empty tank? अब यहाँ पर आप तीनों का पहले एक एक घंटे का काम निकालो। ये टोटल टैंक को भरता है आधे घंटे में, तो एक टैंक को ये भरने में कितना टाइम लगाएगा, वन अपॉन में जो भी यहाँ टाइम दिया होता है उसको हम ऐसे नीचे लिख लेते हैं, प्लस जो दूसरा वाला है वो एक घंटा लगाता है तो वन अपॉन में उसका टाइम कितना दिया हुआ है वन, और जो खाली करता है वो दो घंटे में खाली करता है तो माइनस आ जाएगा वन अपॉन में टू। अब यहाँ से इस टू को आप ऊपर लेके जाओ, two plus one minus one upon two, तो टू प्लस आ गया थ्री, थ्री में से हाफ माइनस करेंगे आप तो आ जाएगा फाइव अपॉन टू। तो एक घंटे में इतना टैंक भरा जा रहा है, तो टाइम कितना हो जाएगा, टाइम के लिए हम इसका रेसिप्रोकल कर देते हैं, तो टू अपॉन फाइव, ये टू अपॉन फाइव किस में, आवर्स में है, तो आपको तो आंसर चाहिए मिनट में, क्योंकि आपको ऑप्शन जो है यहाँ पर मिनट में दिए हुए हैं। तो टू अपॉन फाइव को जब आप मिनट में कन्वर्ट करेंगे, साठ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर मिनट। तो आंसर बनेगा आपका ट्वेंटी फोर मिनट। सेवन्थ क्वेश्चन में कहता है कि इसके इंटीग्रल आपको बताना है, तो ई की power x plus two x minus three d x. तो यहाँ से इसका अगर आप इंटीग्रेशन करते हो, ई की पावर एक्स का इंटीग्रेशन में तो कोई चेंज होता नहीं, वो तो ई की पावर एक्स ही रहेगा। तो टू एक्स का इंटीग्रेशन करोगे आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर अपॉन में टू, और थ्री का आ जाएगा माइनस थ्री एक्स प्लस में सी। यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा, तो आंसर बना ई की power x plus x square minus three x plus c. Option में देखो आपके पास ई की power x plus x square minus three x, option आपके पास बनता है यहाँ पर बी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहता है the function f x equals to x cube plus three x is increasing on. ये जो फंक्शन है ये इंक्रीजिंग फंक्शन है, ये कहाँ पर इंक्रीजिंग फंक्शन है, कौन कौन सी वैल्यूज है, कौन कौन से इंटरवल है जिस पर ये इंक्रीजिंग होगा, तो उसके लिए आपको डेरिवेटिव निकाल के देखना है। आप डेरिवेटिव निकालेंगे तो आएगा three x square plus three. अब यहाँ से थ्री कॉमन निकालोगे, अब यहाँ से क्रिटिकल पॉइंट आप निकालना चाहोगे तो निकलेंगे नहीं, क्योंकि एक्स स्क्वायर प्लस वन जब आप जीरो के बराबर रखोगे तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू तो माइनस वन आएगी। तो अब हम यहाँ से कैसे चेक कर रहे हैं कि हमारे पास आंसर किससे पॉजिटिव आएगा, तो आप यहाँ पर देखो ये एक्स स्क्वायर है, आप कोई भी रियल नंबर पुट कर लो, चाहे नेगेटिव पुट कर लो चाहे पॉजिटिव पुट कर लो, आंसर तो आपका पॉजिटिव ही रहेगा ना, क्योंकि स्क्वायर में है, और साथ में यहाँ पर प्लस वन आ गया, तो इसकी मिनिमम वैल्यू आपकी जीरो हो सकती है। एक्स स्क्वायर की जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन और इक्वल्स टू जीरो होगी।
ठीक है। लेकिन जब आप इसके साथ ऐड कर दोगे वन, तो इसका मतलब एक्स स्क्वायर प्लस वन अगर हम यहाँ पर ऐड करेंगे तो इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है वन होगी या उससे ज़्यादा होगी। और अगर हम थ्री से भी मल्टीप्लाई कर देंगे तो थ्री होगी या उससे ज़्यादा होगी। मतलब कहने का मतलब है कि ओवरऑल आप कोई भी नंबर पुट करोगे आंसर तो आपका पॉजिटिव ही आना है, यानी आंसर बनेगा आपका इसमें रियल नंबर। जितने भी रियल नंबर है आप कोई भी नंबर पुट कर दोगे आंसर आपका पॉजिटिव रहेगा, मतलब फंक्शन उस पर इंक्रीजिंग ही रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, यहाँ कहता है कि man purchase a lottery ticket in which he may win the first prize of rupees one lakh with probability zero point zero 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 one और the second prize of rupees forty thousand with probability rupees zero point zero zero four, expected value of winning और लूजिंग। अब यहाँ पर आपको एक्सपेक्टेड वैल्यू निकालनी है, मतलब मीन फाइंड करना है। तो यहाँ पर x क्या है हमारे पास, x है हमारे पास one thousand, x oh sorry one lakh, x one lakh है और इसकी जो प्रोबेबिलिटी है पी एक्स ये आपको दिया है zero point zero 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 one. और अगर हम x की वैल्यू लेते हैं फोर्टी थाउजेंड तो इसकी जो प्रोबेबिलिटी है ये है zero point zero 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 four. अब जब हम मीन निकालते हैं तो मीन में हम क्या करते हैं, इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो वन लाख को जब आप इससे मल्टीप्लाई करोगे, डेसिमल के बाद चार डिजिट है, चार जीरो छोड़ दो, यहाँ से बचा दस, फोर फोर जो सिक्सटीन हो गया, और डेसिमल के बाद यहाँ भी चार हैं तो इन चारों को छोड़ो तो आपके पास जीरो तो एक भी आएगी नहीं, तो टेन और सिक्सटीन मतलब बन गया ट्वेंटी सिक्स। तो ऑप्शन बना आपके पास इसमें ए। टेंथ क्वेश्चन में कहता है कि in a Poisson distribution the sum of mean and variance is thirty two. Poisson distribution में जो मीन और वेरिएंस है उन दोनों का सम थर्टी टू है। अब पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन में मीन भी लैम्डा होता है, मीन भी लैम्डा होता है और वेरिएंस है वो भी लैम्डा होता है, इन दोनों का सम थर्टी टू है, यानी जो टू लैम्डा है उसकी वैल्यू थर्टी टू है, तो लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी सिक्सटीन। पूछता क्या है, पूछता है स्टैंडर्ड डेविएशन। तो स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है, वेरिएंस का स्क्वायर रूट होता है। तो अगर आप सिक्सटीन का स्क्वायर रूट करोगे उससे निकल जाएगा आपका स्टैंडर्ड डेविएशन। तो सिक्सटीन का स्क्वायर रूट करेंगे तो आता है चार, तो ऑप्शन बनेगा इसमें टेंथ का A. Question number eleventh, a pair of dice is thrown two hundred times. एक डाइस को आपने दो सौ बार फेंका, पेयर ऑफ डाइस को, एक डाइस को नहीं खाली, पेयर ऑफ डाइस को। If getting a sum of nine is success. अब सक्सेस क्या है यहाँ पर, सक्सेस है कि जो दोनों डाइस पर नंबर आ रहे हैं ना उनका सम नाइन है। अब ऐसे कौन कौन से इवेंट हो सकते हैं जिस पर सम नाइन आता है, तो देखो वन की लाइन में तो कुछ होगा नहीं, वन सिक्स मैक्सिमम हो सकता है, टू की लाइन में भी नहीं होगा, टू सिक्स मैक्सिमम हो सकता है, तो उसका सम भी नाइन नहीं आ रहा। थ्री की लाइन से स्टार्ट होगा, एक नंबर आपके पास बना थ्री सिक्स, जब आप पेयर फेंक रहे हो एक पे थ्री आ गया, एक पे सिक्स आ गया, या फिर सिक्स थ्री, इस पर भी सम नाइन आ रहा है। फोर की लाइन में जाओगे तो फोर फाइव या फिर फाइव फोर। तो टोटल मिलाकर आपके पास ये चार इवेंट ऐसे बन रहे हैं जिसमें सम नाइन आता है। जब हम पेयर फेंकते हैं डाइस का तो टोटल सैंपल बनते हैं हमारे पास थर्टी सिक्स, यानी जो प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस है वो क्या बनेगी, फोर अपॉन थर्टी सिक्स यानी वन अपॉन नाइन, और फेलियर की बन जाएगी एट अपॉन नाइन। अब आपने डाइस को थ्रो किया टू हंड्रेड टाइम्स, आपसे पूछ रहा है यहाँ पर mean of the number of success. अब मीन निकालने के लिए प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन पे मत चले जाना कि आप पहले इसकी टेबल बनाने लग जाओ, नहीं, बिल्कुल नहीं बनानी, क्योंकि ये बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का केस है। आप डाइस को थ्रो कर रहे हो, चाहे पेयर को फेंक रहे हो, चाहे सिंगल फेंक रहे हो, डाइस पर नंबर तो सेम ही रहते हैं। तो यानी यहाँ पर आपके पास जो जो कंसेप्ट है वो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का है, और उस पर मीन का जो फार्मूला होता है वो होता है एन इंटू में पी। तो एन आपके पास 200 है और पी की वैल्यू वन अपॉन नाइन है, इसको सॉल्व करोगे आ जाएगा टू हंड्रेड अपॉन नाइन। तो टू हंड्रेड अपॉन नाइन मतलब ऑप्शन बनेगा इसमें बी। ट्वेल्थ क्वेश्चन में कहता है if you want to examine that an on an average of college student takes less than five years to complete their education. मतलब हमें ये एग्जामिन करना है, हमें ये टेस्ट करना है कि जो स्टूडेंट है अपनी हायर एजुकेशन, अपनी एजुकेशन पाँच साल से कम टाइम में कंप्लीट कर लेते हैं। ये हमें इसका टेस्ट करना है, ये क्लेम है, इसको टेस्ट करना है। तो टेस्ट करने के लिए आप क्या करोगे, यहाँ पर जो नल हाइपोथेसिस है उसमें इसका उल्टा लेके चलोगे। यहाँ पर कह रहा है कि ये लेस देन पाँच साल लेता है, तो आप जहाँ पर नल हाइपोथेसिस है उसमें आप क्या लेके चलोगे, ग्रेटर देन इक्वल्स टू। तो जो नल हाइपोथेसिस है उसमें आएगा mu is greater than equals to five. अगर यहाँ ग्रेटर देन इक्वल्स टू आ गया तो यहाँ पर सिर्फ लेस देन आएगा, ठीक है। और बाकी यहाँ पर अगर आप एमसीक्यू जब आप करोगे, जो कंसेप्ट मैं बता रहा हूँ वो आपको आई थिंक समझ में आ गया होगा कि जो आपको यहाँ पर ये क्लेम कर रहा है, जो आपको टेस्ट करना है, जो चीज़ आपको टेस्ट करनी है नल हाइपोथेसिस में उसका उल्टा लिया जाता है। तो हमने ये देख लिया। लेकिन अगर एमसीक्यूज में आप जाओगे तो देखो यहाँ पर ग्रेटर देन इक्वल्स टू फाइव है, यहाँ भी ग्रेटर देन है, यहाँ भी ग्रेटर देन है, मतलब आना तो ग्रेटर देन है, या फिर नन ऑफ दीज ऑप्शन बनेगा। अगर आप ग्रेटर देन नहीं आएगा, आप सोचते हो कि लेस देन आएगा, लेस देन का केस तो यहाँ है नहीं, तो ऑप्शन फिर नन ऑफ दीज बनना चाहिए था। लेकिन ये ध्यान रखना, जब आप टेस्ट करते हो तो नल हाइपोथेसिस में उसका रिवर्स हम लेते हैं, तो नल हाइपोथेसिस बनेगा mu is greater than equals to five और अल्टरनेट बनेगा म्यू इज लेस देन फाइव, तो ऑप्शन बनेगा आपका ट्वेल्थ का ए। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे देखते हैं, इसमें कहता है if x is normally distributed with mean thirty and variance twenty five. Mean आपको दिया हुआ है यहाँ पर थर्टी, मीन थर्टी है और वेरिएंस दिया हुआ है आपको twenty five and standard deviation, standard normal variable z corresponding to x equals to thirty two. आपसे यहाँ पर x की वैल्यू पूछ रहा है, और सॉरी z की वैल्यू पूछ रहा है, x की वैल्यू तो आपको दे रखी है इसने थर्टी टू। अब जो फार्मूला होता है हमारे पास z का वो होता है x minus mu divided by standard deviation. तो x की जगह आपने रख दिया थर्टी टू, ये आ गया आपके पास थर्टी, और नीचे ट्वेंटी फाइव नहीं रखना, फाइव रखना, क्योंकि ये सिग्मा, सिग्मा स्क्वायर है, ये वेरिएंस है, यहाँ पर स्टैंडर्ड डेविएशन होता है, तो स्टैंडर्ड डेविएशन इसका स्क्वायर रूट हो जाएगा। तो थर्टी टू माइनस थर्टी करेंगे आप आ जाएगा टू अपॉन फाइव, आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट फोर, ऑप्शन बनेगा इसमें आपका डी।
For the purpose of T test of significance, a random sample of size N24 is drawn from a normal population, then the degree of freedom. अब degree of freedom one sample test में हम कैसे निकालते हैं? सीधा एन माइनस वन कर दो। एन कितना दिया हुआ है? 24, उसमें से एक कम करोगे तो आ जाएगा 23, ये आपका आंसर बन गया। अब जहां आपको लगता है कि एमसीक्यू में आप डायरेक्टली आंसर दे सकते हो तो आपको कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है। आपको अगर मान लो, मान लो सपोज ये क्वेश्चन आपने प्रैक्टिस में कर रखा हो, बहुत बार आपने कर रखा हो, आपको पता होगा भाई इसका आंसर मुझे पता है कि ये आना है, तो सीधा टिक कर दो, कोई ज़रूरत नहीं है लिखने की कि आप पूरा एक्सप्लेन करो कि यहाँ पर ये क्यों आया। एमसीक्यू में कोई नहीं चेक करेगा कि क्यों आया, एमसीक्यू में सिर्फ देखेंगे कि आपका आंसर क्या है। आंसर सही है तो आपको नंबर मिलेंगे, आंसर गलत है तो नहीं मिलेंगे, आपने कुछ करा हो या ना करा हो। क्वेश्चन नंबर 15, 15 क्वेश्चन यहाँ पर मैं जानबूझ के फिर मैंने यहाँ पर डाला। इस तरह का क्वेश्चन CBSE sample paper में भी था और बहुत से बच्चों को उसमें प्रॉब्लम थी कि सर सिंकिंग फंड का क्वेश्चन है तो उसमें हम रिटर्न क्यों लगा रहे हैं। तो फिर यहाँ पर मैंने इसी टाइप का क्वेश्चन डाला है ताकि आप उस चीज़ को समझ सको कि सिंकिंग फंड का अगर वर्ड यहाँ पर आ गया तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको सिंकिंग फंड का फार्मूला लगा देना आंख मीच के, ठीक है, आंख मीच के तो तब भी नहीं लगा सकते, खोल के तो तब भी लगाना पड़ेगा, लेकिन सिंकिंग फंड का फार्मूला नहीं लगेगा, नहीं लगेगा, नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि यहाँ सिंकिंग फंड का कंसेप्ट ही नहीं है। यार यहाँ तो एक नाम दे रखा है कि उसने सिंकिंग फंड, उसने एक मतलब आप उसने एक फंड इकट्ठा करना है। अब उसका नाम वहाँ पर सिंकिंग फंड की जगह वो कुछ और भी नाम दे सकता था, लेकिन उसने सिंकिंग फंड लिख दिया कंफ्यूज करने के लिए और बहुत से बच्चे कंफ्यूज हो भी गए। तो आप ये ध्यान रखो कि सिंकिंग फंड का जो कंसेप्ट है वो क्या है और यहाँ पर ये पूछ क्या रहा है। यहाँ पर ये कह रहा है कि what is the face value of a sinking fund, यानी सिंकिंग फंड की फेस वैल्यू कितनी है, यानी सिंकिंग फंड की वैल्यू कितनी है। फेस वैल्यू का मतलब अपना फेस की वैल्यू नहीं बता रहा वो, सिंकिंग फंड जैसे बॉन्ड होता है, बॉन्ड पेपर होता है, उसकी वैल्यू कितनी होती है, वो चीज़ वो पूछ रहा है कि फेस वैल्यू इसकी क्या है बॉन्ड की, जिस पर आपको डिविडेंड मिलता है अठारह सौ रुपये का, मतलब आपको फायदा हो रहा है अठारह सौ रुपये का एट टेन परसेंट सेमी एनुअली, और उस पर जो इंटरेस्ट है वो टेन परसेंट सेमी एनुअली मिल रहा है। सेमी एनुअली का मतलब हो गया कि आपने रेट को आधा कर देना, पाँच परसेंट हो गया, तो आपने फेस वैल्यू मान ली उसकी एक्स है और उसका आपने पाँच परसेंट निकाल लिया, तो पाँच परसेंट आप निकालोगे तो वो डिविडेंड आपको दे रखा है उसने एटीन हंड्रेड, पाँच से हमने इसको काटा, इसको मल्टीप्लाई कर दो, एक्स की वैल्यू आ जाएगी थर्टी सिक्स थाउजेंड, तो ये इसमें आंसर बनेगा। ठीक है, तो क्वेश्चन की मीनिंग समझना, ये नहीं कि वर्ड्स आपने पकड़ लिया सिंकिंग फंड तो आप उसने के बस सिंकिंग फंड के बारे में सोचते रहो, यार उसका आर तो यहाँ पर क्या होगा, आई क्या होगा, आप उसी के बारे में परेशान रहो, क्योंकि एन तो यहाँ दे ही नहीं रखा है। क्वेश्चन की मीनिंग समझो कि मीनिंग क्या है। If A is a matrix of order four and determinant of A equals to three, then determinant of adjoint of A. Determinant of adjoint of A का फार्मूला होता है determinant of A raise to power n minus one. Determinant आपको दिया हुआ है थ्री, ऑर्डर दिया हुआ है यहाँ पर फोर, ऑर्डर यहाँ पर फोर दिया हुआ है तो पावर आ जाएगी फोर माइनस वन यानी थ्री की पावर थ्री, तो ट्वेंटी सेवन भी हो गया। ऑप्शन में देख लो, ऑप्शन में आपको पावर में दिया हुआ है तो यही आपका आंसर आ गया।
Increase in the number of patient in the hospital due to a heat stroke is a secular trend, seasonal variation, irregular variation, cyclical variation. तो यहाँ पर ये क्या है, तो यहाँ पर कह रहा है कि number of patient in the hospital due to heat stroke. अब हीट स्ट्रोक का क्या है, हीट स्ट्रोक में इसमें जब भी आप डाटा कलेक्ट करोगे तो जब भी समर्स आते हैं, अब समर्स आते हैं तो इसका मतलब ये सीजनल वो नहीं हो गया, सीजनल वेरिएशन नहीं हुआ ये, ठीक है। यहाँ पर ये एक लॉन्ग ट्रेंड है, हर बार मतलब गर्मियाँ आती हैं, गर्मियों में हीट स्ट्रोक आते रहते हैं, आते रहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि भाई एकदम से हीट स्ट्रोक ज़्यादा आते हैं, ऐसा भी कुछ नहीं है, ठीक है। लेकिन हर बार हीट स्ट्रोक जब, जब भी ज़्यादा गर्मी पड़ती है हीट स्ट्रोक की संख्या भी बढ़ती है, लेकिन ऐसा नहीं कि कुछ ड्रास्टिक चेंज होता है। इसलिए ये लॉन्ग टर्म ट्रेंड है, इसमें ग्रेजुअली शिफ्टिंग होती है डाटा की, एकदम नहीं होती, ठीक है, एकदम नहीं होती है, ग्रेजुअली शिफ्टिंग होती है, इसलिए हम इसको सेक्युलर ट्रेंड की कैटेगरी में रखेंगे, सीजनल वेरिएशन नहीं करेंगे, ये चीज़ ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर एटीन, 18 में कहता है कि grain wholesaler visit the granary market. Uh, while going around to a make a good purchase, he takes a handful of rice from random sack of rice in order to inspect the quality of farmer produce. The handful of rice taken from a sack of rice for quality inspection. कि एक, अ, ग्रेन होलसेलर है वो कि मार्केट में जाता है, मार्केट में जाके वो राइस खरीदना चाहता है, तो राइस खरीदने के लिए वो कुछ राइस उसमें से पैकेट में से निकालता है और देखता है, हाथ में लेके देखता है कि भाई राइस मुझे खरीदनी चाहिए नहीं खरीदनी चाहिए। तो ये क्या कर रहा है वो, वो पूरे उस बोरे में से, पूरे सैम-, पूरे पॉपुलेशन में से, यानी जितने भी चावल हैं उसमें से वो कुछ उठाता है, सारे तो नहीं उठा रहा ना, कुछ उठा रहा है। तो कुछ उठाने का मतलब है कि वो एक सैम्पलिंग ले रहा है, सैंपल ले रहा है। तो हमारे पास इसका ये क्या बनेगा हमारे पास कि जो उसने क्वालिटी इंस्पेक्शन कर रहा है वो किसके हिसाब से कर रहा है, वो सैंपल के हिसाब से कर रहा है। तो इसमें जो ऑप्शन है आपका, ऑप्शन आएगा इसमें डी, ठीक है, ये इसमें ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद जो दो क्वेश्चन आपके पास होंगे वो होंगे एसर्शन और रीजन के। अब एसर्शन और रीजन में चार ऑप्शन होंगे, अगर ए और आर दोनों ट्रू हैं और आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन है ए का तो आंसर बनेगा हमारा ए। और यहाँ पर दोनों कह रहा है कि ट्रू है लेकिन आर जो है वो ए को करेक्ट एक्सप्लेन नहीं कर रहा है तो ऑप्शन बनेगा बी। ए ट्रू है बी फॉल्स है तो ऑप्शन बनेगा सी, और ए फॉल्स है बी ट्रू है तो ऑप्शन बनेगा उसका डी। अब यहाँ पर आप देखो स्टेटमेंट से कि आपको क्या यहाँ पर समझ में आता है। 19 में कहता है ए आई दिया हुआ है, सी ए दिया हुआ है, तो थ्री ए माइनस सी इसके बराबर है। अब चेक करो कि थ्री ए माइनस सी इसके बराबर है या नहीं है। तो हम यहाँ पर निकालते हैं थ्री ए माइनस सी की वैल्यू। तो थ्री ए का मतलब है कि ए को थ्री से मल्टीप्लाई करो, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स। इसमें से सी करो अब माइनस, सी माइनस करोगे ये सी है, minus two, five, three and four. इसको सॉल्व करोगे सिक्स और ये माइनस माइनस हो गया plus, six plus two eight, twelve minus five seven, nine minus three six, six minus four two.
Eight seven six two, eight seven six two, मतलब ये ठीक दे रखा है, तो एसर्शन तो ट्रू है। अब आ जाते हैं रीजन पे। रीजन में कह रहा है if the matrices A and B are of the same order then, uh, say M by N, मतलब उसका ऑर्डर है, satisfy the commutative law, A plus B equals to B plus A. तो मैट्रिक्स एडिशन हमें पता है कम्यूटेटिव होता है, अगर आप ए प्लस बी करोगे या बी प्लस ए करोगे रिजल्ट उसका बराबर ही रहेगा, तो यानी रीजन भी ट्रू है। लेकिन इस रीजन का इससे तो कोई मतलब नहीं है ना। यहाँ पर तो क्या हो रहा था, स्केलर मल्टीप्लिकेशन हो रहा था और डिफरेंस हो रहा था, यहाँ पर ये कह रहा है एडिशन के बारे में, तो चीज़ तो वो ट्रू बता रहा है लेकिन उसका पहले वाले से कोई मतलब नहीं है। तो ऑप्शन बनेगा इसमें B, assertion and reason are true but R is the not correct explanation of A, तो इसमें ऑप्शन बनेगा आपका बी। नेक्स्ट में चलते हैं, इसमें कहता है the third derivative of y equals to log x minus two upon x cube. Log x का अगर हम तीन बार डेरिवेटिव करते हैं तो आपके पास ये आता है। तो यहाँ पर देखो हम एक बार डेरिवेटिव करते हैं वाई वन, लॉग एक्स का डेरिवेटिव हो गया वन अपॉन एक्स, फिर दोबारा डेरिवेटिव करेंगे तो आएगा minus one upon x square, फिर तीन बार डेरिवेटिव करेंगे तो आ जाएगा टू अपॉन में एक्स क्यूब, और इसने डेरिवेटिव क्या दिया है वो आपको माइनस टू अपॉन में एक्स क्यूब दिया है, माइनस का साइन लगा रखा है, इसलिए जो एसर्शन है इसका ये ट्रू नहीं है। और एसर्शन अगर ट्रू नहीं है तो आपको रीजन चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि जो चौथा ऑप्शन था उसमें क्या था, assertion is false, reason is true. बाकी जो तीन थे उसमें असर्शन ट्रू था, केवल एक चौथा ही ऑप्शन है जिसमें असर्शन फॉल्स है। तो असर्शन अगर आपका फॉल्स आ गया तो रीजन के चक्कर में कुछ पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, ऑप्शन आ गया आपका डी। तो इस तरह से ये एमसीक्यू 20 नंबर के क्वेश्चन जो हैं आपके जितने जल्दी हो सकता है आपको ये उतनी जल्दी से जल्दी फिनिश करने की कोशिश करनी चाहिए। सेक्शन बी पर, तो सेक्शन बी में दो दो नंबर के क्वेश्चन होंगे, आपके पास पाँच क्वेश्चन होंगे दो दो नंबर के। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है उसमें कहता है कि इसको आपको सॉल्व करना है। तो इस इनइक्वलिटी को जब आप सॉल्व करेंगे तो आपको क्या करना है, सिंपल बिल्कुल जैसे आप इक्वेशन सॉल्व करते हो वैसे ही आपको कर देना है। यहाँ पर आएगा two x minus one upon three greater than equals to four और फाइव का आप एलसीएम ले लेना ट्वेंटी, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव टू ज़ा टेन, फोर से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस एट, ये माइनस माइनस मिलकर बन जाएगा प्लस। क्रॉस मल्टीप्लाई करो, twenty into two forty x minus twenty, यहाँ पर देखो ये फिफ्टीन और फोर नाइनटीन हो गया, नाइनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी सेवन एक्स, ऐसी जो कांस्टेंट टर्म है माइनस एटीन होगी, माइनस एटीन को थ्री से करेंगे तो आ जाएगा माइनस फिफ्टी फोर। अब आप इसको इधर ले आओ तो इधर आ जाएगा माइनस सेवनटीन एक्स और ये इधर चला जाएगा, हो जाएगा माइनस थर्टी फोर। माइनस दोनों तरफ से जब आप हटाते हो इनइक्वलिटी में तो साइन चेंज हो जाता है, तो सेवनटीन एक्स की जो वैल्यू है less than equals to thirty four हो जाएगी, यानी एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो आएगी less than equals to two. आप इसको ऐसे भी छोड़ सकते हो, अगर आप इसको रियल नंबर में लिखोगे तो रियल नंबर में आपको लिखना पड़ेगा इसको इंटरवल्स में, तो आंसर बनेगा आपका टू से छोटे नंबर है, कहाँ तक होंगे, इन्फिनिटी तक होंगे, और टू को इंक्लूड करना है तो यहाँ पर लग जाएगा आपके पास क्लोज इंटरवल। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो यहाँ पर कहता है It is known that the 3% of the plastic bucket manufactured in a factory are defective. जो प्लास्टिक बकेट मैन्युफैक्चर्ड है, फैक्ट्री है, उसके अंदर 3% डिफेक्टिव आइटम प्रोड्यूस होता है। तो ये जो 3% है ये आपको दे दी पी, ये प्रोबेबिलिटी होगी 3% मतलब 3 अपॉन में 100, ठीक है। अब कहता है कि using the Poisson distribution on a sample of 100 bucket, आपके पास 100 बकेट्स का सैंपल है, ये तो आ गया N, find the probability of zero defective bucket. अब ये निकालने के लिए, क्योंकि इसने स्पेसिफाई भी कर दिया कि पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन निकालना है, तो आपको पहले निकालना पड़ेगा लैम्डा, और लैम्डा होता है एन इंटू में पी, तो 100 इंटू में 3 अपॉन 100, ये आ जाएगा 3। और जब भी पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन का क्वेश्चन होगा, अगर आपको वैल्यूज़ दे रखी होंगी तो उससे भी आपको पता चल जाएगा कि लैम्डा क्या आना है। ई की पावर देखो माइनस थ्री लिखा है तो लैम्डा यानी माइनस थ्री, लैम्डा मतलब 3 आया हुआ, तो लैम्डा हमारा 3 आ गया। अब ये कह रहा है कि probability of zero defective bucket, तो जीरो डिफेक्टिव का मतलब पी जीरो निकालना है कि एक भी जो बकेट है वो डिफेक्टिव नहीं है, तो मतलब पी जीरो आपको लेना है। अब यहाँ पर फार्मूला बनेगा e raise to power minus lambda, lambda की power zero divided by zero factorial. तो ई की पावर लैम्डा की वैल्यू माइनस थ्री आई है, थ्री की पावर जीरो, जीरो फैक्टोरियल। ई की पावर माइनस थ्री की वैल्यू है जीरो पॉइंट जीरो फोर नाइन और थ्री की पावर जीरो वन होता है, ये भी वन होता है, तो आंसर ये बनेगा जीरो पॉइंट जीरो फोर नाइन। अब इसके ऑप्शन में आपको क्वेश्चन यहाँ दिया हुआ है। क्वेश्चन जब भी ऑप्शन में आपको मिलेगा तो क्वेश्चन करने से पहले दोनों क्वेश्चन को आप पढ़ लेना, हो सकता है कि जो दूसरे वाला ऑप्शन में आपको दिया हुआ है वो आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से आता हो, तो इसलिए उसको ज़रूर पढ़ लेना पहले। तो यहाँ कहता है in a maths aptitude test student score are found to be normally distributed having mean is 45 and standard deviation is 5। तो मीन आपको यहाँ पर दे दिया 45 और स्टैंडर्ड डेविएशन दे दिया 5। What percentage of student have score more than the mean score, तो मीन स्कोर कितना है 45, तो उससे ज़्यादा जो स्टूडेंट हैं वो आपको बताने कितने होंगे। तो हमें यहाँ पर क्या निकालना है, probability of x greater than 45। अगर ये 45 आपके पास x की वैल्यू है तो इसका मतलब z की वैल्यू क्या बनेगी, z का फार्मूला हो गया म्यू और sorry x minus mu divided by standard deviation, तो ज़ीरो आ गया। तो आपको निकालना है यहाँ पर probability of z greater than zero। अब ग्रेटर देन ज़ीरो की जो प्रोबेबिलिटी आप निकालोगे, मतलब ये कह रहा है कि आपके पास जैसे ये डिस्ट्रीब्यूशन कर्व होता है, ये बनाने की आपको ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर ज़ीरो होता है तो ज़ीरो से ज़्यादा, ज़ीरो से ज़्यादा कितना, मतलब ये वाला पोर्शन हो गया, ये वाला पोर्शन कितना होता है 0.5% इसकी प्रोबेबिलिटी होती है। अगर आप इसको इन टर्म ऑफ परसेंटेज लिखोगे तो ये कितना आ जाएगा आपके पास 50%, यानी 50% स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके मार्क्स मीन स्कोर से ज़्यादा हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 23, उसमें भी आपके पास ऑप्शन है, तो पहले हम ऊपर वाला करते हैं। इसमें कहता है कि dining table costing rupees thirty six thousand, एक डाइनिंग टेबल जो है उसकी कॉस्टिंग 36,000 की है और यूजफुल लाइफ उसकी 15 ईयर्स है। If annual depreciation is rupees two thousand, find its scrap value using linear method. अब डेप्रिसिएशन का जो फार्मूला हमारे पास होता है उसमें फार्मूले में क्या होता है, सी माइनस एस अपॉन में एन। तो डी यानी डेप्रिसिएशन वो कितना दे रखा है आपको 2000, ओरिजिनल कॉस्ट आपको दे रखी है थ्री लाख, अ, थर्टी सिक्स थाउजेंड है और स्क्रैप वैल्यू आपको निकालनी है, टाइम दे रखा है आपको 15, तो 15 टू ज़ा थर्टी, थर्टी थाउजेंड, ये थर्टी सिक्स थाउजेंड माइनस एस, तो एस की वैल्यू आप निकालोगे तो आ जाएगी 6000, यानी जो स्क्रैप वैल्यू है ये होगी 6000। और जो भी ये स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन है ना, अब आपको ऐसे नहीं छोड़ देना, आपको यहाँ लिखना है ऐसे, scrap value, scrap value is rupees six thousand. मतलब स्टेटमेंट में अपने आंसर आपको जरूर लिखना है, एग्जाम में ध्यान रखें। Mister Anoop create an endowment fund of rupees sixty thousand. Mister Anoop ने एक फंड बनाया साठ हज़ार रुपये का, to provide a prize at the starting of every year, और उन्होंने ये डिसाइड किया कि भाई हर साल के स्टार्टिंग में वो प्राइस देंगे। This fund earn interest of eight percent per annum, और इस फंड पर उन्हें इंटरेस्ट मिलता है eight percent per annum compounded annually. तो what is the price amount, तो जो आप वो प्राइस दे रहे हैं वो प्राइस क्या है। अब यहाँ ये क्वेश्चन आपको समझना है कि पहले किस कंसेप्ट का क्वेश्चन बना। एक आपके पास फंड हो गया, उस पर आपको इंटरेस्ट मिल रहा है और आप क्या कर रहे हो, हर साल प्राइस बांट रहे हो। अब यहाँ पर कोई ऐसा तो उसने दिया नहीं है कि 10 साल तक प्राइस बांटना है या 20 साल तक बांटना है, आप हर साल बांट रहे हो, मतलब वो कंटिन्यूस चल रहा है, और कंटिन्यूस चल रहा है मतलब खत्म नहीं हो रहा, तो इसका मतलब ये परपेचुटी का कंसेप्ट आ गया। तो ना तो यहाँ परपेचुटी वर्ड है, तो आपको समझना है, कंसेप्ट को समझना है कि यहाँ पर हो क्या रहा है। आप जो यहाँ पर स्कॉलरशिप दे रहे हो, जो प्राइस आप दे रहे हो, वो आप लगातार दे रहे हो, हर साल दे रहे हो, और कब स्टार्ट कर रहे हो, स्टार्टिंग ऑफ एवरी ईयर, यानी स्टार्टिंग में ही प्राइस दे रहे हो, यानी ये परपेचुटी ऑफ टाइप 2 बन गई। अब परपेचुटी ऑफ टाइप 2 में जो फार्मूला होता है उसमें आता है P equals to R plus R upon I. अब P का मतलब होता है प्रेजेंट वैल्यू, मतलब आज आपने जो फंड इकट्ठा किया तो फंड आपने कितना इकट्ठा कर रखा है, आपने 60,000 का फंड आपके पास है, आप ये कितनी दे रहे हो, परपेचुटी कितनी दे रहे हो, ये हमें निकालना है। R plus R upon I, I कितना है यहाँ पर 8% पर एनम है, कंपाउंडेड एनुअली हो रहा है, मतलब 8% को 8% ही रखना है, तो 8% को हम एट अपॉन हंड्रेड लिख सकते हैं। यहाँ से आप इसको काट दो, ये 25 चला जाएगा ऊपर, तो ये आ जाएगा आपके पास R plus twenty five R upon two. इसका आप एलसीएम लोगे, टू आर प्लस में ट्वेंटी फाइव यानी ट्वेंटी सेवन आर अपॉन में टू, तो आर की अब वैल्यू निकालेंगे तो ये बनेगी सिक्सटी थाउजेंड इंटू में टू अपॉन ट्वेंटी सेवन, तीन से इसे काटोगे आप तो फोर्टी थाउजेंड अपॉन नाइन, तो नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, फिर चार बचेगा, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, ये फोर फोर ही चलता रहेगा। तो आप इतनी जो प्राइस अमाउंट है वो आप हर साल देने वाले हो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, यहाँ कहता है कि एक machinist is making engine parts with axle diameter of zero point seven inch. एक मशीनिस्ट है वो जो एक्सल बना रहा है उसका डायमीटर है zero point seven inch. A random sample of ten parts shows mean deviation, mean diameter is this with standard deviation of this. On the basis of this sample would you say that work is inferior? अब यहाँ पर भी क्या करना है, आपको टेस्टिंग करनी है। तो टेस्टिंग करनी है तो आप क्या करनी है, जो नल हाइपोथेसिस है उसको उल्टा लेके चलेंगे। तो नल हाइपोथेसिस आपने लिया यहाँ पर, नल हाइपोथेसिस आ गया आपके पास म्यू इक्वल्स टू। अब यहाँ पर ये क्या कह रहा है कि हमें ये टेस्ट करना है कि वो इन्फीरियर है या नहीं है। हम सुपीरियर लेके चलेंगे। सुपीरियर मतलब जो वैल्यू है ग्रेटर देन और इक्वल्स टू किस, क्या हमें टेस्ट करना है, वो इतना बना रहा है, इसको टेस्ट करना है कि इसके हिसाब से वो इन्फीरियर है या सुपीरियर है। तो ऑल्टरनेट क्या बन गया, ऑल्टरनेट बन गया जी ये इससे इन्फीरियर है, ठीक है, ये सुपीरियर हो गया और ये इन्फीरियर आ गया। अब चेक करते हैं कि यहाँ पर कौन सा वाला आपका जो ऑप्शन है वो ट्रू होने वाला है। तो उसके लिए आपके पास दस पार्ट्स का सैंपल है, एन की वैल्यू टेन है, मीन डायमीटर, तो मीन डायमीटर है वो है zero point seven four two और स्टैंडर्ड डेविएशन आपको दे रखा है जीरो पॉइंट जीरो फोर। तो टी वैल्यू निकालो, टी वैल्यू का फार्मूला लग गया sample mean minus hypothesize mean divided by S upon में root N minus one. N minus one लगाना है, क्यों? क्योंकि आपको स्टैंडर्ड डेविएशन सैंपल का दिया हुआ है। तो अब यहाँ पर आप वैल्यूज़ पुट करोगे तो टी की वैल्यू आपको मिलेगी, सैंपल मीन है आपके पास zero point seven four two minus zero point seven divided by S है जीरो पॉइंट जीरो फोर, यहाँ जाएगा टेन माइनस वन यानी नाइन आ गया। तो जीरो पॉइंट सेवन फोर टू में से इसको आप माइनस करोगे तो जीरो पॉइंट जीरो फोर टू आ जाएगा, नाइन का स्क्वायर रूट थ्री आ जाएगा, ये ऊपर आ गया, नीचे आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो फोर। इसका आप डेसिमल आप हटाओगे तो इसका डेसिमल हटाओगे ऊपर हंड्रेड आ जाएगा, इसका हटाओगे तो थाउजेंड आ जाएगा। डेसिमल इनके ख़त्म करो, ये कैंसिल, चार से तो नहीं कटेगा, दो से कट जाएगा ये, तो इक्कीस तीय तिरसठ, नीचे आ गया आपके पास बीस। नीचे अगर बीस आ जाए तो आप इसको काटो मत, पूरा नहीं कट रहा तो काटो मत, आप इसको सिर्फ टू से डिवाइड करके डेसिमल एक प्लेस इधर कर देना। तो ये बनेगा आपके पास टू थ्री ज़ा सिक्स, और टू वन ज़ा टू और टू फाइव ज़ा टेन। तो डेसिमल फाइव के आगे नहीं, क्योंकि जीरो है तो डेसिमल आप यहाँ लगा देना थ्री पॉइंट वन फाइव। ये आपके पास टी वैल्यू आई। अब इसकी जो एब्सोल्यूट वैल्यू है वो आप चेक करो कि इस वाली वैल्यू से बड़ी है या छोटी है। तो जो टी वैल्यू आप देख रहे हो थ्री पॉइंट वन फाइव इससे बड़ी है, तो इससे बड़ी है तो मतलब टू पॉइंट टू सिक्स टू। तो यहाँ से नल हाइपोथेसिस हो गया रिजेक्ट। अब रिजेक्ट होने का मतलब क्या है, नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट हो गया मतलब ऑल्टरनेट एक्सेप्ट हो गया, और ऑल्टरनेट में क्या कह रहा है कि इंफीरियर है। तो हम लिखेंगे यहाँ पर कि yes work is inferior. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पर। ट्वेंटी फाइव में कहता है कि A B, A and B are symmetric matrices, then prove that A B minus B A is a skew symmetric matrix. A और बी आपको दोनों सिमेट्रिक मैट्रिक्स दे रखी है और आपको ये चेक करना है कि A B minus B A वो किस तरह की मैट्रिक्स है। तो हम क्या करते हैं यहाँ पर, ए सिमेट्रिक है तो इसका मतलब ए ट्रांसपोज ए के बराबर हो गया और बी ट्रांसपोज बी के बराबर हो गया, यानी एक तरह से ये आपको गिवन कंडीशन हो गई कि ये दोनों आपस में इक्वल है। अब आपको करना क्या है, आपको A B minus B A को चेक करना है। उसको मान लेते हैं कि एक मैट्रिक्स है P, A B minus B A. अब आप इसका ट्रांसपोज निकाल के देखो कि इसमें होता क्या है। जब भी इस तरह का क्वेश्चन आपको चेक करना होगा आप हमेशा ट्रांसपोज निकाल के देखो कि किस तरह की मैट्रिक्स आपके सामने आती है। तो हमने इसका ट्रांसपोज किया, तो इसका जब आप ट्रांसपोज करोगे तो पहले प्रॉपर्टी लगाओगे सब्ट्रैक्शन वाली, तो उसके हिसाब से ए बी का ट्रांसपोज माइनस बी ए का ट्रांसपोज हुआ। अब यहाँ पर ए और बी दो मल्टीप्लाई में है ये। अब इनका आप जब ट्रांसपोज करोगे तो पहले उसमें बी का ट्रांसपोज करो आप, फिर ए का ट्रांसपोज करो, ऐसे यहाँ पर ए का ट्रांसपोज करो, फिर बी का ट्रांसपोज करो। तो बी ट्रांसपोज बी के बराबर हो गया, ए ट्रांसपोज ए के बराबर हो गया, क्योंकि यहाँ पर ये आपको दे रखा था, इसको आपको यूज़ करना है। ऐसे यहाँ पर इसको यूज़ करो। अब यहाँ पर देखो जो पी था वो था A B minus B A और ये आ गया B A minus A B. तो टर्म्स तो सेम आ रही हैं, बस साइन का तो डिफरेंस आ रहा है। तो उसके लिए आप क्या करो, माइनस कॉमन निकाल दो। माइनस कॉमन निकालोगे तो ये तो पॉजिटिव हो जाएगा और बी ए नेगेटिव हो जाएगा, मतलब जो हमारे पास वैल्यू आ रही है वो माइनस पी के बराबर आ रही है। यानी ट्रांसपोज करने के बाद जो मैट्रिक्स आ रही है वो मैट्रिक्स तो सेम आ रही है लेकिन विद नेगेटिव साइन आ रही है, और विद नेगेटिव साइन आया तो उसको हम बोलते हैं स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स। अब इसके जो ऑप्शन में क्वेश्चन हमें दिया हुआ है उसमें कह रहा है कि क्रैमर रूल का आपको यूज करना, हम नाम यहाँ पर दे दिया क्रैमर तो क्रैमर ही यूज करना पड़ेगा, आप कुछ और यूज नहीं कर सकते हो। आप किसी दूसरे मेथड से पता लगाकर आंसर दोगे तो नंबर आपको नहीं मिलेंगे, चीज़ ध्यान रखना। नाम दिया है तो ये काम भी उसी का करना पड़ेगा आपको। अब ये कह रहा है कि the equation has no solution, हमें ये प्रूव करना है यहाँ पर कि इसका सॉल्यूशन नहीं है। तो जो पहली वाली इक्वेशन है टू एक्स माइनस वाई प्लस में जेड, तो वहाँ से आप डिटरमिनेंट बनाओ इसका, आप डी निकालो तो जो पहली इक्वेशन में यहाँ पर टू है, फिर माइनस वन है, फिर वन है। यहाँ तो थोड़ा डिलीट कर दूँ मैं इसे। हम्म। अब देखो यहाँ पर x का कोफिशिएंट टू है, y का कोफिशिएंट माइनस वन है और z का कोफिशिएंट वन है। यहाँ पर वन थ्री टू, यहाँ पर आएगा थ्री टू थ्री। तो इसका जो डिटर्मिनेंट है ना, ये ज़ीरो के बराबर आ रहा होगा। क्यों आ रहा होगा? क्योंकि हमें इसमें प्रूव करना है कि इसका SOLUTION नहीं है, और जब इसका SOLUTION नहीं होता तो ये क्रैमर रूल के हिसाब से इसका डिटर्मिनेंट जीरो के बराबर आना चाहिए। तो हम चेक भी कर लेते हैं। वैसे यहाँ पर देखो टू आया, नाइन माइनस फोर करेंगे फाइव, ये वाली जब टर्म लेते हैं तो साइन चेंज हो जाएगा, तो आ जाएगा थ्री माइनस सिक्स माइनस थ्री, फिर ये वाली टर्म लो आ जाएगा टू माइनस नाइन माइनस सेवन। तो देखो टू फाइव दस सेवन माइनस थ्री और माइनस सेवन माइनस टेन, आंसर आ गया जीरो। जो हमने लिखा था वही आ गया। अब हमें ये दिखाना था कि भाई इसका SOLUTION नहीं है पॉसिबल, तो उसके लिए अब D one, D two, D three ये तीनों हम निकाल के देखेंगे। अगर इसमें से कोई एक भी नॉन जीरो आ गया तो SOLUTION नहीं होगा। अगर डी वन हम निकालेंगे वही नॉन जीरो आ गया तो डी टू डी थ्री निकालने की ज़रूरत नहीं है। अगर डी वन जीरो आ गया तो फिर डी टू चेक करेंगे, अगर वो नॉन जीरो आ गया तो फिर आगे करने की ज़रूरत नहीं है। किस्मत ज़्यादा खराब हुई तो डी थ्री जाके नॉन जीरो आएगा, तब पता लगेगा कि इसका SOLUTION नहीं है। तो चेक करते हैं कि किस्मत कितनी अच्छी है हमारी। पहले हम डी वन निकालते हैं। तो डी वन में हम क्या करते हैं, जो कांस्टेंट वाली टर्म्स होती है उसको पहले कॉलम में लिखते हैं। तो कांस्टेंट वाली टर्म क्या आपके पास फोर है, ट्वेल्व है और टेन है। तो यहाँ पर फोर, ट्वेल्व और टेन ये इधर लिखना है, बाकी जो दोनों कॉलम है आपको सेम रखने हैं। अब इसको आप सॉल्व करो, फोर नाइन माइनस फोर फाइव आ गया, फिर यहाँ पर आएगा प्लस वन, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स और यहाँ पर आ गया ट्वेंटी टू और सॉरी ट्वेंटी। तो थर्टी सिक्स में से आप ट्वेंटी माइनस करोगे तो आ जाए आपके पास सिक्सटीन, फिर plus one, twenty four minus thirty तो माइनस सिक्स आ गया। अब यहाँ पर देखो ये ट्वेंटी आ गया और ये सिक्सटीन आ गया, तो ट्वेंटी और सिक्सटीन थर्टी सिक्स हो गया, माइनस सिक्स थर्टी, मतलब ये नॉन जीरो आ रहा है। नॉन जीरो आ रहा है तो इसका मतलब इसका SOLUTION पॉसिबल नहीं है। बस ये लाइन आप लिख के दिखा देना, ये आपका इसमें आंसर आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन आप देखोगे, सेक्शन सी का क्वेश्चन आ गया, सेक्शन बी हमारा कंप्लीट हो गया। अब सेक्शन सी में कहता है कि एक boatman row to a place at a distance of 45 kilometre and back in twenty, twenty hours. एक बोटमैन है 45 किलोमीटर जा रहा है, सैर सपाटा करता हुआ है और फिर वापस आ रहा है, उसको टाइम लग रहा है कितना, 20 घंटे का।
He find that he can row 12 kilometre with the stream, with the stream मतलब down stream, in the same time as 4 kilometre against the stream. Against the stream मतलब अप स्ट्रीम। तो वो ये देखता है कि जब वो डाउन स्ट्रीम जा रहा है तो उसको 12 किलोमीटर का डिस्टेंस उतने ही टाइम में कवर कर लेता है जितने टाइम में वो अप स्ट्रीम में 4 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करता है। तो यहाँ पर टाइम आपको दोनों का सेम दे रखा है, तो आप ये कह सकते हो कि दोनों की जो स्पीड की रेशो है, स्पीड डाउन स्ट्रीम स्पीड को हम लेते हैं यू और अप स्ट्रीम को लेते हैं वी, क्योंकि दोनों का टाइम सेम है। यहाँ पर टाइम सेम है तो आप डायरेक्टली उसकी स्पीड की रेशो ले सकते हो जितना उन्होंने डिस्टेंस कवर किया। इसने 12 कवर किया तो उसी टाइम में उसने 4 किलोमीटर कवर किया, ठीक है। जिस टाइम में उसने 12 किलोमीटर करा और उसने जो 4 किलोमीटर वहाँ पर किया, दोनों के सेम टाइम दे रखा है उसने। तो इसके हिसाब से हम देखेंगे तो इनकी रेशो बनी 3 और 1। ये रेशो है, ठीक है, वैल्यू नहीं है। यू इसका 3 नहीं है, यू 3 नहीं है, यू की, यू और वी की रेशो 3 और 1 है। तो यानी यहाँ पर हम इसको ऐसा लेके चलेंगे कि यू की वैल्यू हो गई थ्री के और वी की वैल्यू हो गई के। अब जो फार्मूला हमें दिया हुआ है, जो फार्मूला आपको दिया हुआ था इसमें, जब डिस्टेंस आपको दिया होगा और आने और जाने का टाइम दिया होगा तो उसमें जो फार्मूला हम यूज़ करते हैं उसके लिए पहले आपको एक्स और वाई और निकालना पड़ेगा। तो एक्स का फार्मूला होता है u plus v upon two. तो u आपके पास थ्री के है, वी के है, तो आ जाएगा फोर के बाई टू यानी टू के। और y की वैल्यू निकालेंगे तो ये आती है u minus v upon two यानी three k minus k upon two, तो ये बनेगी k। अब जो डिस्टेंस का फार्मूला, जो मैं फार्मूले की बात कर रहा हूँ, वो फार्मूला ये होता है, अगर इसमें टाइम आने और जाने का होता है तो नीचे टू एक्स आता है, अगर टाइम का डिफरेंस दिया होता है तो नीचे टू वाई आता है। तो यहाँ डिस्टेंस आपको दिया हुआ है 45 किलोमीटर और टी आपके पास हो गया यहाँ पर कितना, 20। एक्स की जगह आप रखेंगे टू के, तो टू के का स्क्वायर कर देंगे फोर के स्क्वायर, ये आ जाएगा के स्क्वायर और नीचे आ जाएगा टू इंटू में टू के। इसको आप सॉल्व करो, 2 से ये कैंसिल करो, 2 से ये कैंसिल करो, 5 से ये भी कैंसिल करो, इधर रह गया 9, इधर रह गया four minus one three k square. तो के स्क्वायर की वैल्यू आ गई, अ, 3 और के की वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस, तो आप यहाँ पर ले नहीं सकते हो, 4 में से एक गए 3, अच्छा नीचे एक हमारे पास अभी के और बचा हुआ है, ये वाला के और बचा हुआ है, तो इसको हम थोड़ा सा फिर ऐसे कर लेते हैं क्योंकि नीचे जो हमारे पास ये के बचा हुआ है उस के से कैंसिल हो जाएगा, हमारी वैल्यू इजीली निकल जाएगी 3। अब के जो 3 निकला है उसको आप पुट करेंगे। आपसे पूछा क्या गया, find the speed of boatman in still water. Still water मतलब एक्स की वैल्यू पूछी है, तो एक्स कितना था हमारे पास, एक्स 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 ये हमारे पास टू के, तो यानी एक्स की वैल्यू क्या आ गई टू इंटू थ्री, six kilometre per hour. And the speed of the stream, speed of stream मतलब y की वैल्यू पूछी है, y की वैल्यू तो k है, तो आ जाएगा थ्री किलोमीटर पर आवर। तो जो आपसे पूछा गया हो उस, उसको आप बताओ यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। इसमें कहता है कि यूजिंग इनवर्स कोफिशिएंट मैट्रिक्स, मतलब मैट्रिक्स मेथड की ये बात कर रहा है, और दिस इक्वेशन सॉल्व आपको करना है, ये इक्वेशन आपको दे रखी है। तो जो इक्वेशन आपको दी होती है उसमें आप पहले ए बनाते हो, ठीक है, पहले ए बनाते हो, तो ए हम बनाएंगे तो क्या बनेगा, ए मैट्रिक्स बनेगी एक्स वाई जेड का कोफिशिएंट, एक्स के यहाँ पर वन हो गया, वाई का यहाँ पर टू हो गया, जेड यहाँ पर नहीं दे रखा तो जेड का जीरो लेना है, और जेड का लेना क्यों है, क्योंकि यहाँ पर इक्वेशंस में जेड है, तो मतलब इक्वेशन तीन वेरिएबल में है, तो तीन वेरिएबल आपको लेने पड़ेंगे। तो यहाँ वन, यहाँ टू, यहाँ ज़ीरो। फिर दूसरे में देखो एक्स नहीं है, ज़ीरो हो गया, वाई का वन, जेड का टू। तीसरे वाली में एक्स है, वाई नहीं है, तो टू ज़ीरो वन, ये बन गया आपके पास ए। और एक्स क्या बनेगा, एक्स वाई जेड, तीन वेरिएबल है, और बी आपके पास बनेगा फाइव एट और फाइव, जो राइट हैंड साइड में आपको कांस्टेंट दिए हुए हैं। तो सबसे पहला काम आपको यहाँ पर ए का डिटरमिनेंट निकालना है, चेक करना है कि सॉल्यूशन पॉसिबल है या नहीं है। इसको छोड़ेंगे यहाँ से वन माइनस ज़ीरो, फिर माइनस टू आ गया, इसको और इसको छोड़ेंगे zero minus four, zero minus four, तो माइनस फोर ही रहेगा, फोर टू ज़ा एट प्लस वन, डिटरमिनेंट आ गया नाइन, तो ये नॉट इक्वल्स टू ज़ीरो है, मतलब इसका इन्वर्स एग्जिस्ट करेगा। अब इन्वर्स अगर एग्जिस्ट कर जाए तो उसके बाद होता है काम कि आप इसके कोफैक्टर निकालो और उसकी हेल्प से फिर इसके एडजॉइंट फाइंड करो। तो कोफैक्टर आप निकालोगे पहले तीनों, तीनों रो के कोफैक्टर निकालते हैं। तो पहले हमने इसका निकाला तो ये आएगा आपके पास वन, इसका निकालोगे तो माइनस फोर ही आएगा, लेकिन ये वाला जो प्लेस होता है ऑड प्लेसेस वाले के साइन हम चेंज कर देते हैं तो ये हो जाएगा प्लस फोर। उसके बाद जब तीसरे का हम निकालेंगे सी वन थ्री का, तो यहाँ पर फर्स्ट रो थर्ड कॉलम छोड़ेंगे जीरो माइनस टू, तो माइनस टू आ गया। उसके बाद आप निकालो second row first column, second row first column, ये आ जाएगा टू, साइन चेंज कर देंगे। सेकेंड रो सेकेंड कॉलम का निकालते हैं cofactor, second row second column one minus zero one आ जाएगा। Second row third column, second row third column zero minus four, यहाँ लेकिन साइन चेंज हो जाएगा। फिर सी थ्री वन निकालो, third row first column four minus zero, और थर्ड रो सेकंड कॉलम करेंगे, third row second column two, इसका भी साइन हो जाएगा चेंज, और यहाँ जाएगा third row third column, third row third column आ जाएगा वन। तो ये बन गया आपके कोफैक्टर। अब इससे आप निकालो एडजॉइंट, तो एडजॉइंट में क्या करते हैं, जो को फैक्टर होता है उसका ट्रांसपोज करके लिख देते हैं one four minus two, one four minus two, minus two one, minus two one, four, four minus two and one. अगर आप को फैक्टर निकालने में कंफर्टेबल हैं, इजीली कंफर्ट आप निकाल लेते हैं, तो आप ये वाला स्टेप जो है ना स्किप करके आप डायरेक्टली एडजॉइंट भी लिख सकते हैं। बस आपको करना क्या होगा, आप जब निकालेंगे निकालो रो वाइज, लेकिन लिखो उसे कॉलम वाइज, क्योंकि इसका आपको ट्रांसपोज करके लिखना होता है। उससे फ़ायदा ये होगा आपका ये जो स्टेप है ना, ये स्टेप आपका बच जाएगा। तो एडजॉइंट आपका बन गया, यहाँ पर एडजॉइंट आ गया one minus two four, four one minus two, minus two four one. अब हम क्या करते हैं, उसके बाद जब भी हमारे पास इक्वेशन होती है ऐसे, तो इक्वेशन हमारे पास ऐसे आती है A x equals to B, तो यहाँ से हम एक्स की वैल्यू निकालते हैं तो ये बनती है ए इनवर्स इंटू बी। अब ए इनवर्स आप निकालोगे, इनवर्स का फार्मूला क्या होता है, adjoint of A divided by determinant of A. तो एडजॉइंट तो आपके पास ये है, और आप जो डिटर्मिनेंट है इसका नाइन, उससे आप इसको डिवाइड करेंगे तो क्या बना, one upon nine into one minus two four, four one minus two, minus two four one. ये आपका बन गया ए इनवर्स। इसको आप अलग से दिखाना चाहते हैं दिखा दें, वरना यहीं पर ही सीधा निकाल दें। इन टू में बी, और बी की वैल्यू आपके पास है फाइव एट फाइव। इसको आप सॉल्व करो, एक्स की जगह यहाँ पर रख देना एक्स वाई जेड। इसको सॉल्व करेंगे, देखो यहाँ से फाइव माइनस सिक्सटीन और फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, तो ट्वेंटी माइनस सिक्सटीन करेंगे फोर, फोर प्लस फाइव ये आ गया नाइन, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी प्लस एट, ट्वेंटी एट आ गया, ट्वेंटी एट माइनस टेन एटीन हो गया, माइनस टेन, फोर एट ज़ा thirty two plus five, thirty two plus five thirty seven, और उसमें से टेन माइनस करोगे तो ट्वेंटी सेवन। ये जो वन बाई नाइन था बाहर, ये वन बाई नाइन अभी रखना है हमें। अब उसको नाइन से आप डिवाइड कर दो सबको, तो आपके पास आएगा वन टू थ्री। तो x की वैल्यू वन बनेगी, y की वैल्यू टू और z की वैल्यू थ्री। अब इस तरह के क्वेश्चन में जब भी आप x y z की वैल्यू निकाल लेते हो तो इक्वेशन से आप इसको चेक जरूर कर लो कि आपका आंसर ठीक है या नहीं है। एक मिनट भी लगेगा नहीं, लेकिन आप श्योर हो जाओगे, कहीं गलती हो रही होगी तो गलती आप फाइंड कर लोगे। जैसे पहली इक्वेशन में अगर हम x की जगह वन रखेंगे और y की जगह यहाँ टू रखेंगे तो टू टू ज़ा फोर प्लस वन फाइव। अगर आप यहाँ रख के देखो y की जगह आपके पास टू रखोगे और यहाँ पर आप थ्री रखोगे, थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस में टू एट। तो इस तरह से आप वेरीफाई कर सकते हो कि आपका आंसर ठीक है या नहीं है। कम से कम एक इक्वेशन से तो ज़रूर कर लेना चाहिए। अगर टाइम है तो तीनों से चेक कर लो। कई बार ऐसा भी होता है कि एक से तो सॉल्व हो रहा होता है, बाकी से नहीं हो रहा होता, कई बार हो सकता है ऐसा। अब उसके जो ऑप्शन में क्वेश्चन आपको दिया हुआ है उसमें आपको स्टेटमेंट से पहले इक्वेशन बनानी पड़ेगी। अब इक्वेशन आप बनाओगे उसके बाद फिर हम उसको सॉल्व करेंगे।
तो यहाँ पर आपको कहता है कि the cost of a four K G onion, three K G wheat and two K G rice is rupees sixty. The cost of two K G onion, four K G wheat and six K G rice is this. तो यहाँ पर आपके पास ना तीन चीज़ें हैं, एक तो आपके पास अनियन है, वीट है और राइस है। तो आप मान लो कि भाई अनियन की जो कॉस्ट है रुपीज़ एक्स पर के जी है, वीट की कॉस्ट रुपीज़ वाई पर के जी है और राइस की रुपीज़ जेड पर के जी है। ये आपको स्टेटमेंट में पहले लिखना है, ठीक है। मैं स्पेस की वजह से इतना कुछ नहीं लिख रहा हूँ, लेकिन आपको ये चीज़ें लिखनी है। Let the cost of one K G of onion be rupees X and for wheat rupees Y and for rice is rupees Z. तो इक्वेशन क्या बनी, जब फोर के जी आप अनियन खरीदोगे तो इक्वेशन बन जाएगी फोर एक्स, यहाँ से बनेगी थ्री वाई, यहाँ से आ जाएगी टू जेड, और कितनी कॉस्ट है आपकी सिक्सटी। ये पहली इक्वेशन आ गई। दूसरे वाले में कह रहा है कॉस्ट ऑफ टू के जी अनियन, तो टू एक्स, फिर फोर के जी वीट और सिक्स के जी राइस, इसकी कॉस्ट होगी नाइन्टी। ऑर्डर ध्यान रखना, ऑर्डर सेम ही रहना चाहिए, अनियन वीट राइस। अगर कहीं पर उल्टा सीधा कर रखा है तो उसी के हिसाब से आपको लिखना है। फिर कॉस्ट ऑफ सिक्स के जी अनियन सिक्स एक्स, तो अनियन जहाँ भी होगा उसके साथ एक्स लगाना है, वीट के साथ आपको वाई लगाना है और राइस के साथ आपको जेड लगाना है, चाहे आगे पीछे ये दे रखे हो। इसकी कॉस्ट ये आ गई। अब यहाँ पर आपको इसकी कॉस्ट निकालनी है यूजिंग क्रैमर रूल। तो यहाँ क्रैमर रूल नाम दे देगा तो आपको फिर नाम से ही करना पड़ेगा। तो आपने क्रैमर रूल में आप क्या करते हैं, सबसे पहले हम निकालते हैं डी। उसके लिए फोर टू सिक्स ये कॉलम बन गया, थ्री फोर टू और टू सिक्स थ्री। इसका डिटरमिनेंट सॉल्व करो, फोर इंटू फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और माइनस ट्वेल्व ज़ीरो हो गया, माइनस थ्री, टू थ्री ज़ा सिक्स और यहाँ से आ गया थर्टी सिक्स यानी माइनस थर्टी हो गया, प्लस टू। इसको सॉल्व करते हैं, आ जाएगा फोर माइनस ट्वेंटी फोर तो माइनस ट्वेंटी। तो ये बना यहाँ से तो ज़ीरो, यहाँ से आ जाएगा नाइन्टी माइनस फोर्टी यानी आप आ गया फिफ्टी। तो नॉट इक्वल्स टू ज़ीरो आ रहा है, मतलब सॉल्यूशन इसका पॉसिबल है। अब उसके बाद आपको निकालना है डी वन। तो डी वन में क्या करना है, जो राइट हैंड साइड में टर्म्स होती हैं इनको आप कॉलम में लिख दो, पहले कॉलम में। बाकी जो दोनों कॉलम है वो आपको सेम रखने हैं। अब इसका सॉल्व, तो इसको सॉल्व करते हैं। इसमें देखो आ गया सिक्सटी पहले, इसके साथ तो ज़ीरो ही आएगा, इसको जब आप सॉल्व करोगे उसके बाद माइनस थ्री। अब जब इसको आप सॉल्व करोगे तो इसको छोड़ना है, इसको छोड़ना है। यहाँ पर देखो नाइन्टी और सेवेंटी है, तो आपने इसका ज़ीरो हटा लो, ज़ीरो भी हटा लो, बाद में लगा देंगे ज़ीरो, उससे आपकी कैलकुलेशन थोड़ा आसान हो जाएगी। तो नाइन्टी थ्री ज़ा टू सेवेंटी करने के बजाय आप नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन लेके चलो, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन और सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, तो ट्वेंटी सेवन और फोर्टी टू को सॉल्व करोगे माइनस फिफ्टीन आ जाएगा। तो उसके आगे आप एक ज़ीरो लगा दो, माइनस वन फिफ्टी, ठीक है। उसके बाद फिर आया टू, तो ऐसे ही हम यहाँ पर करते हैं, नाइन टू ज़ा एटीन, सेवन फोर ज़ा twenty eight, eighteen minus twenty eight minus ten आएगा, तो माइनस टेन के आगे ये लगा दो, तो ये आ गया आपके पास फोर फिफ्टी माइनस टू हंड्रेड यानी आ गया टू फिफ्टी। ये डी वन आ गया। अब चलते हैं डी टू पर।
तो डी टू जब आप निकालोगे तो जो ये वाला टर्म आती है सेकंड कॉलम पे चली जाएगी, बाकी फर्स्ट कॉलम और थर्ड कॉलम आपके सेम रहेंगे, यानी फोर टू सिक्स और यहाँ पर आ जाएगा सिक्सटी नाइन्टी सेवेंटी और यहाँ आएगा टू सिक्स थ्री। अब इसको आप सॉल्व करो फोर, अब फिर यहाँ पर देखो नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन और सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, वही ट्वेंटी सेवन फोर्टी टू मतलब माइनस फिफ्टीन आ रहा है, तो माइनस वन फिफ्टी सिक्सटी के साथ लेंगे क्योंकि यहाँ पर ये वाला कॉलम छूटेगा, इन दोनों को सॉल्व करोगे तो यहाँ पर जो आया था आपके पास माइनस थर्टी वही आएगा, minus thirty plus two, seven two ज़ा फोर्टीन और नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, तो फोर्टीन और माइनस फिफ्टी फोर आप करोगे तो माइनस फोर्टी आ गया, यानी माइनस फोर हंड्रेड। तो यहाँ से आ जाएगा minus six hundred minus eighteen hundred और इधर आ गया आपके पास और सिक्सटी के आगे माइनस साइन और लेना था, सिक्सटी के आगे माइनस साइन लेना था, ठीक है। तो यहाँ प्लस आएगा, यहाँ पर आ जाएगा माइनस एट हंड्रेड। तो सिक्स और एट फोर्टीन, एटीन माइनस फोर्टीन करोगे तो आएगा आपके पास फोर हंड्रेड। उसके बाद निकालो आप डी थ्री, तो डी थ्री में क्या हो जाएगा, पहला कॉलम आपका सेम रहेगा, तो दूसरा कॉलम जो ओरिजिनल वाला था वही रहेगा थ्री फोर टू, तीसरे कॉलम में ही आ जाएगा सिक्सटी नाइन्टी एंड सेवेंटी। यहाँ पर आ गया फोर, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, नाइन टू जा एटीन, तो ट्वेंटी एट पहले आ रहा है, twenty eight minus eighteen ten आ गया, मतलब यहाँ पर हंड्रेड हो गया। फिर माइनस थ्री, यहाँ पर करोगे टू सेवन जा फोर्टीन, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, तो फोर्टीन माइनस फिफ्टी फोर यानी माइनस फोर्टी, और लास्ट में आ गया सिक्सटी इन टू में कितना आया था माइनस ट्वेंटी, तो ये आ गया आपके पास four hundred plus twelve hundred minus twelve hundred, तो ये भी कैंसिल, आपके पास बचा खाली फोर हंड्रेड। तो हमारे पास डी वन की वैल्यू आ गई है टू फिफ्टी और डी टू की वैल्यू आ गई है फोर हंड्रेड और डी थ्री की आ गई है फोर हंड्रेड। अब आपको निकालनी है एक्स वाई जेड, तो एक्स की वैल्यू होती है डी वन अपॉन में डी, यानी कितना था टू फिफ्टी अपॉन फिफ्टी, पाँच आ जाएगा। वाई की वैल्यू होती है डी टू अपॉन में डी, फोर हंड्रेड अपॉन फिफ्टी, एट आ जाएगा, और जेड भी यही है तो जेड की वैल्यू भी आ जाएगी एट। तो यानी अब लास्ट में स्टेटमेंट में, अब यहाँ पर नहीं छोड़ना है आपको, स्टेटमेंट में आपको बताना है cost of one K G onion is rupees five, cost of one K G wheat is rupees eight, cost of two K G onion, two K G rice is rupees eight. तो इस तरीके से लास्ट में आपको स्टेटमेंट में अपने आंसर छोड़ने हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पे चलते हैं, इसमें बनाना आपको ग्राफ। तो यहाँ पर कहता है कि solve the following equation using I S O profit and cost method. तो नाम दिया तो आपको वही यूज़ करना है, यहाँ पर इसको मैक्सिमाइज करना है, कंस्ट्रेंट्स आपको ये दे रखे हैं। तो पहले इसका हम ग्राफ बनाते हैं।
इसका ग्राफ बनाओगे तो x और y, x की वैल्यू ज़ीरो करेंगे तो y की वैल्यू आ जाएगी फोर, और y की ज़ीरो करेंगे तो x की आ जाएगी फोर। थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ले लिया हमने फोर, इसमें यहाँ पर आ गया फोर, ये लाइन आ गई इसकी। उसके बाद फिर कहता है यहाँ पर ये वाली जो सेकंड इक्वेशन है, अगर x की वैल्यू ज़ीरो करते हैं तो y की वैल्यू आएगी थ्री, इसके नीचे ले लेते हैं, और y की वैल्यू ज़ीरो करेंगे तो x की आ जाएगी एट, तो इसकी लाइन आ गई ऐसे। यहाँ पर x को ज़ीरो करते हैं तो y आ जाएगा फाइव, और y ज़ीरो करते हैं तो x आ जाएगा थ्री पॉइंट फाइव। तो यहाँ से आपके पास इसकी लाइन आएगी इस तरीके से। अब यहाँ पर ये लाइन तीनों एक जगह से क्रॉस नहीं करनी चाहिए क्योंकि इनका इंटरसेक्टिंग पॉइंट अलग अलग आ रहा है, लेकिन आप जब ग्राफ में बनाओगे तो ठीक बनेगा क्योंकि पॉइंट लेके आप बनाओगे। ये वाली जो लाइन है, इस वाली लाइन को थोड़ा सा ऐसे कर देते हैं, इधर से जाएगी ये। आप ग्राफ में बनाओगे तो आपको दिख जाएगा कि कहाँ से लाइन जा रही है। अब इसमें पहले हम देखेंगे ये एक्स ज़ीरो वाई ज़ीरो ये है ही आपके पास, तो यहाँ पर आप जो वैल्यू देखोगे तो ये ट्रू आ रहा है, तो जीरो जीरो पुट करोगे तो ये भी ट्रू आ रहा है, ये भी ट्रू आ रहा है। तो तीनों से जब ऑप्शन ट्रू आ रहा है तो आपके पास सॉल्यूशन जो बनेगा वो ये वाला बनेगा, ये आपका शेडेड पोर्शन आएगा। अब इसमें ये वाला जो कॉर्नर पॉइंट है ये है थ्री पॉइंट फाइव और ज़ीरो, ये वाला ज़ीरो थ्री है, और ये वाला कॉर्नर पॉइंट आपको निकालना पड़ेगा। ये कौन कौन सी लाइन थी, ये सेकंड लाइन और थर्ड लाइन, ये थी हमारी फर्स्ट लाइन। और लाइंस पे ये एरो एरो प्रॉपर आपके होनी चाहिए, जैसे मैंने आपको बताया हुआ है, सब कुछ बिल्कुल सही से आपको करना है। तो ये वाला कॉर्नर पॉइंट निकालो आप, उसके लिए सेकंड और थर्ड को सॉल्व करो, बाकी कॉर्नर पॉइंट निकालने की ज़रूरत नहीं है। तो फ्रॉम सेकंड एंड थर्ड, अब इन दोनों को जब आप सॉल्व करोगे तो आप एलिमिनेशन मेथड लगा लो। तो अगर मैं इसको थ्री से मल्टी टेन से मल्टीप्लाई करूँ तो ये बनेगा थर्टी एक्स, ये आ जाएगा एटी वाई, ये आ जाएगा टू फोर्टी। इसको थ्री से कर देते हैं, साइन चेंज करते हैं, ये कैंसिल हो जाएगा, तो y की वैल्यू आएगी वन थर्टी फाइव अपॉन में फिफ्टी नाइन। अब इस वैल्यू को जब आप पुट करोगे इन दोनों में से किसी एक इक्वेशन में, तो आपको x की वैल्यू मिलेगी one hundred twelve upon nine fifty nine. ठीक है, वैल्यू थोड़ी अजीब सी आ रही है, लेकिन जो आ रही है जैसी आ रही है आपको रखनी पड़ेगी। तो ये वाला जो पॉइंट है ना आपका, ये आ रहा है वन थर्टी फाइव। और पहले तो x की वैल्यू लिखो one twelve upon fifty nine, फिर y की वैल्यू लिखो one thirty upon fifty nine. ठीक है, ग्राफ आपका बन गया, कॉर्नर पॉइंट आपके आ गए। अब ISO profit and cost method में क्या होता है, हम एक कन्वीनियंट वैल्यू लेते हैं z के लिए, take a convenient value for z। वो वैल्यू क्या होगी, उसके लिए सबसे बेटर तरीका मैंने आपको बताया, उन दोनों का आप एलसीएम ले लो, फाइव और सेवन है तो एलसीएम लोगे थर्टी फाइव आ जाएगा। अगर आपको ये वैल्यू छोटी लगेगी तो जीरो लगा के आगे बड़ी कर देना। तो फाइव एक्स प्लस में seven y is equals to thirty five. अब इसकी अब एक लाइन ड्रॉ करो। अब इसकी लाइन जब आप ड्रॉ करोगे तो x की वैल्यू अगर आप जीरो रखोगे तो y की वैल्यू फाइव मिलेगी आपको, और y की वैल्यू फाइव हमारे पास है इधर, ये वाली वैल्यू है। और अगर y की वैल्यू ज़ीरो रखते हो तो x की वैल्यू मिलेगी सेवन, तो वो वैल्यू यहाँ पर कहीं आ जाएगी। तो यहाँ से आप एक डॉटेड लाइन ड्रॉ करना इन दोनों को मिलाते हुए। अब आपको क्या करना है, इस लाइन के पैरेलल आपको लाइंस ड्रॉ करनी है, और जो ये शेडेड पोर्शन है ना, ये उसमें ज़रूर कवर हो जाए। इस तरफ नहीं जाने जाने की ज़रूरत आपको, क्योंकि शेडेड पोर्शन हमारा इधर है। तो लाइन आपकी पहले इधर आई हो या पहले इधर आई हो, कोई उससे प्रॉब्लम नहीं है। अब आपको बस इसके बस पैरेलल लाइन खींचते हुए चलना है, और जो कॉर्नर पॉइंट्स हैं उनको आप ज़रूर कवर करते हुए चलना। तो आप देखोगे कॉर्नर पॉइंट आपका ये वाला जो कॉर्नर पॉइंट है यहाँ से ये पास हो गया, फिर उसके बाद ये वाला कॉर्नर पॉइंट आया, फिर उसके बाद ये वाला कॉर्नर पॉइंट आया। ठीक है, ये लाइन होगी आपके पास। अब आपको ये देखना है कि आपको वैल्यू क्या चाहिए, मैक्सिमम चाहिए या मिनिमम चाहिए। तो मैक्सिमम वैल्यू आपको मिलेगी जो पॉइंट ओरिजिन से आपको स्टार्ट करना है, ओरिजिन से स्टार्ट करना है। लाइन आपने कहीं से भी ड्रॉ कर रखी हो, आपने इधर करी हो, इधर करी हो, कहीं भी करी हो, आपको ओरिजिन से स्टार्ट करते हुए चलना है कि ओरिजिन से आप देखोगे सबसे लास्ट में कौन सा पॉइंट आ ऐसा आ रहा है जो इन लाइन से क्रॉस कर रहा है। तो हमने देखा कि सबसे पहले जो लाइन को हम जब जैसे जैसे ऐसे बढ़े तो पहले ये पॉइंट आ रहा है, उसके बाद ये पॉइंट आ रहा है, तो सबसे लास्ट में ये वाला पॉइंट आ रहा है और यही हमारा सॉल्यूशन होगा। इस पॉइंट पर वैल्यू आएगी इसकी मैक्सिमम। तो यहाँ पर आप दिखा देना कि z is maximum at one one two upon fifty nine and one three upon fifty nine. ठीक है, और मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है, मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है तो आपको क्या करना है, जो z हमारे पास था फाइव एक्स है, तो फाइव इंटू में x की जगह आपको ये पुट करना है और y की जगह आपको ये पुट करके इसको सॉल्व करना है। ठीक है, इसको आप एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे तो हमारे पास इसकी वैल्यू बन जाएगी ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव। तो इस तरह से आपको इसकी मैक्सिमम वैल्यू फाइंड कर लेनी है। अब इसमें अगर मैं इसके सेकंड वाले ऑप्शन पे चलता हूँ जो आपको ऑप्शन में दिया हुआ है यहाँ पर और में, यहाँ कहता है कि इसको मिनिमाइज करना है, एक्स जेड आपको ये दिया हुआ है, कंस्ट्रेंट्स आपको ये दिए हुए हैं, यहाँ पर मेथड का नाम इसने दे दिया कॉर्नर पॉइंट मेथड। तो नाम जब भी देगा तो आपको उसी मेथड से ही जाना है। तो पहले आप इसका ग्राफ बनाओ, ग्राफ बनाओगे ये तो x minus y equals to zero है, तो x, अब ये वाली जो लाइन है ये ओरिजिन से पास होती है। जब भी x y हो, कोई कांस्टेंट ना हो तो ओरिजिन से लाइन पास होती है। अब y की जगह जीरो पुट करोगे तो x की वैल्यू जीरो आएगी, एक पॉइंट तो ये मिल गया। दूसरा पर y की जगह वन करोगे तो x की जगह भी वन आ जाएगा, क्योंकि दोबारा तो जीरो लेने का कोई लॉजिक ही नहीं है ना, x y तो दोनों ही जीरो आ रहे हैं। तो ये वाली लाइन आपकी इस तरीके से पास हो गई। उसके बाद यहाँ पर देखो, यहाँ x को जीरो करते हो तो y की वैल्यू वन आएगी, और y की जीरो करोगे तो x की वैल्यू, y की जीरो करोगे x की वैल्यू माइनस टू आएगी। तो आपको यहाँ पर ये वैल्यू लेनी है। अब यहाँ से इस लाइन को ऐसे जाना, आप ये यहाँ पर आपस में एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, ठीक है। उसके बाद x greater than equals to three, तो x की वैल्यू आप थ्री देखोगे तो थ्री आपके पास ये आपको देखना पड़ेगा, जब आप ग्राफ पे बनाओगे तो खैर आपको इजीली पता चल ही जाएगा कि लाइन आपकी थ्री की कहाँ से पास कर रही है। तो यहाँ पर थोड़ा सा ये इधर से पास करेगी ऐसे, x की वैल्यू थ्री यहाँ से आ जाएगी और y की वैल्यू फोर वो यहाँ से आ जाएगी। इस तरीके से लाइन्स इसमें बनेगी। अब आपको इसका शेडेड पोर्शन देखना है, तो यहाँ पर इसमें जब आप देखोगे ना शेडेड पोर्शन, तो इसके लिए आपको जीरो जीरो को टेस्ट नहीं करना है, क्योंकि ये लाइन तो जीरो जीरो से पास हो रही है। अगर टेस्ट में आपने ट्रू निकाल लिया या फॉल्स निकाल लिया तो आपको पता क्या चलेगा कि भाई कहाँ से आपको शेड करना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, कुछ और वैल्यू पुट करो। इसमें आप पुट करके देख लो वन जीरो, सबसे बेस्ट रहता है। जब भी लाइन ओरिजिन से पास हो तो आप वन जीरो पुट कर लो, या एक्स एक्सिस का या वाई एक्सिस का कोई भी पॉइंट पुट कर लो। तो आप वन जीरो यहाँ पर पुट करोगे तो ये आ जाएगा one greater than equals to zero, तो स्टेटमेंट यहाँ पर ट्रू बन रही है। अब स्टेटमेंट अगर यहाँ ट्रू बन रही है तो इसका मतलब होगा कि ये ये वाला जो पॉइंट होगा ये इसके सॉल्यूशन में होगा। वन जीरो इधर होता है तो इस वाली लाइन का जो सॉल्यूशन है ये नीचे की तरफ होगा, इस वाली लाइन से नीचे की तरफ होगा, ठीक है। बाकियों को आप वैसे ही टेस्ट कर सकते हो। जीरो जीरो यहाँ पर डालोगे तो zero greater than equals to two false आ रहा है, तो मतलब ये अवे फ्रॉम ओरिजिन होगा, इस लाइन से ऊपर जाएंगे आप। इसमें डालोगे zero greater than equals to three तो ये भी अवे फ्रॉम ओरिजिन जाएगा। इसमें डालोगे तो ये बिलो टूवर्ड्स ओरिजिन आएगा। तो इसमें जो शेडेड पोर्शन अगर आप देखोगे कौन सा बन रहा है, तो ये वाला जो पोर्शन आ रहा है ना, ये ये इसमें शेडेड है। अब इसके आपको कॉर्नर पॉइंट ये है, एक तो एक ये है, एक ये है और एक ये है। यहाँ पर x की वैल्यू थ्री है तो यहाँ x की वैल्यू तो थ्री रहेगी। अब ये किसके साथ क्रॉस कर रहा है, ये इस वाली लाइन के साथ क्रॉस कर रहा है, यानी इसके साथ। अगर x की जगह यहाँ पर मैंने थ्री पुट करा तो माइनस थ्री उधर जाके प्लस थ्री हो जाएगा, दो और तीन पाँच, तो y की वैल्यू क्या बनेगी, फाइव अपॉन में टू यानी टू पॉइंट फाइव।
ठीक है, या फाइव अपॉइंट टू लिख दो सीधा, या टू पॉइंट फाइव। यहाँ पर ये वाला पॉइंट ये क्रॉस कर रहा है इस लाइन के साथ, तो इसके अंदर तो अगर आप x को थ्री डालते हो तो y भी थ्री आएगा, तो ये पॉइंट आ जाएगा आपका थ्री थ्री। ये वाले जो दोनों पॉइंट है इसमें y की वैल्यू फोर रहनी है, y की वैल्यू फोर रहनी है। अब यहाँ पर इसका इंटरसेक्शन इसके साथ हो रहा है, तो यहाँ y four है तो x भी फोर आएगा। और ये वाला जो पॉइंट है इसमें आप यहाँ पर डालोगे y की जगह फोर, चार और दो छः, छः इधर आए, सॉरी चार दूनी आठ, आठ को यहाँ लाओगे तो माइनस छः, माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, प्लस छः। तो ये आपके इसके कॉर्नर पॉइंट आ जाएंगे। तो अब आप यहाँ पर कॉर्नर पॉइंट्स लिखो, यहाँ z लिखो और इनकी वैल्यूज़ फाइंड करो। कॉर्नर पॉइंट हमारे पास आया थ्री और five upon two, three three four four and six four. अब इस वैल्यू को आप यहाँ पर x और y की जगह डालोगे तो यहाँ से वैल्यू मिलेगी हमें टेन पॉइंट फाइव। इस वाली वैल्यू को जब डालते हैं तो यहाँ से वैल्यू आ रही है एट, इसको डालने पर आएगी वैल्यू फोर और इसको डालने पर आएगी सिक्स। अब इसमें से आपको क्या करना है, मिनिमाइज करना है, तो मिनिमम वैल्यू आपकी यहाँ पर आ रही है, तो z is minimum at four four and minimum value निकालनी है तो मिनिमम वैल्यू होगी आपकी फोर। इसके बाद चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है। इसमें कहता है कि the demand and the supply function under pure competition is this. ये डिमांड फंक्शन है, ये सप्लाई फंक्शन है। Find the consumer surplus and producer surplus. अब जब ये अंडर प्योर कंपटीशन बोल रहा है तो इसका मतलब कि यहाँ पर डिमांड और सप्लाई दोनों आपस में इक्वल होंगे। तो डिमांड फंक्शन आपके पास है सिक्सटीन माइनस एक्स स्क्वायर और ये है two x square plus four. तो आप इसको इधर लेके जाओ, इसको इधर लाओ, तो यहाँ जाएगा twelve equals to three x square. तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी फोर, यानी एक्स की वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस टू। माइनस वाली आपको लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एक्स यहाँ पर क्वांटिटी है। अब यहाँ पर एक्स की वैल्यू अगर टू है तो पी की वैल्यू निकाल लो, यहाँ पुट कर दो या वहाँ पुट कर दो, कहीं भी कर सकते हो। तो टू का स्क्वायर फोर आ गया, फोर टू जा एट, एट प्लस में फोर ट्वेल्व, यानी अगर एक्स नॉट हमारा टू है देन पी नॉट ये हो जाएगा ट्वेल्व। अब निकालो पहले आप कंज्यूमर सरप्लस, उसका फार्मूले में आता है जीरो टू एक्स नॉट, यहाँ पर आ जाएगा आपके पास demand function minus x naught P naught. Formula जरूर लिखना जो भी आप क्वेश्चन कर रहे हो। वैल्यूज पुट करते हैं, आ गया जीरो टू एक्स नॉट की वैल्यू टू है, डिमांड फंक्शन हमारे पास सिक्सटीन माइनस एक्स स्क्वायर, इसको integration minus x naught P naught, x naught है टू और पी नॉट है ट्वेल्व, इसको इंटीग्रेट करेंगे sixteen x minus x cube upon three, limit आ गई zero to two minus twenty four.
तो यहाँ पर आप लिमिट पुट करोगे sixteen to the thirty two minus eight upon three minus twenty four. Thirty two में से ट्वेंटी फोर माइनस करोगे तो एट आ जाएगा, eight minus eight upon three, तो थ्री एट ज़ा twenty four, twenty four minus eight sixteen upon three. ये बना आपके पास कंज्यूमर सरप्लस। अब निकालो आप प्रोड्यूसर सरप्लस। प्रोड्यूसर सरप्लस में ये एक्स नॉट पी नॉट पहले आ जाएगा, minus zero two x naught, यहाँ पर आ जाएगा सप्लाई फंक्शन। तो एक्स नॉट आपके पास टू आ गया, यहाँ पर ये ट्वेल्व आ गया, zero to two. Supply function हमारे पास ये है two x square plus four, तो ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर माइनस यहाँ करेंगे इसको two x cube upon three plus four x, तो ट्वेंटी टू ट्वेंटी फोर माइनस यहाँ पर देखो टू का क्यूब हो जाएगा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो सिक्सटीन अपॉन थ्री यहाँ पर आ जाएगा एट, और प्लस माइनस माइनस हो जाएगा क्योंकि ब्रैकेट आप खोलोगे तो माइनस हो जाएगा, जीरो को रखने की ज़रूरत नहीं है, दोनों जीरो हो जाएंगे। तो twenty four minus eight sixteen हो गया, तो sixteen minus sixteen upon three, sixteen three ज़ा फोर्टी एट, फोर्टी एट में सिक्सटीन माइनस करोगे तो आ जाएगा थर्टी टू अपॉन में थ्री। ये बन गया आपके पास प्रोड्यूसर सरप्लस। तो दोनों कंज्यूमर सरप्लस प्रोड्यूसर सरप्लस, ये आ गया हमारे पास आंसर। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी पे चलते हैं। थर्टी में कहता है कि an urn contain five white and seven red ball and eight black ball. एक अर्न आपको दे रखा है, उसके अंदर सेवन, पाँच तो वाइट है, सेवन रेड है और एट ब्लैक हैं, तो टोटल मिलाकर बन गई twenty balls. Four balls are drawn, N हो गया आपके पास चार, कि आपको चार बॉल निकालनी है। Are drawn one by one with replacement. With replacement मतलब बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का केस बन गया। Find the probability that all are white, तो सारी की सारी वाइट होंगी ये हमें बताना है। तो यहाँ पर एक्स किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एक्स रिप्रेजेंट वाइट बॉल, क्योंकि जो सक्सेस है वो वाइट बॉल है, एक्स रिप्रेजेंट वाइट बॉल। तो उसके हिसाब से पी क्या हो जाएगा आपके पास, वाइट बॉल हमारे पास पाँच है और टोटल बॉल ट्वेंटी है, तो पी की वैल्यू तो आ गई वन अपॉन फोर और क्यू की वैल्यू आ गई थ्री अपॉन फोर। अब उसने कहा कि आपसे पूछा गया है ऑल आर वाइट, तो आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है P x equals to four. चार बॉल निकाल रहे हैं, चारों की चारों वाइट होंगी। तो यहाँ पर आप फार्मूला लगाओ एन सी आर का, फोर सी फोर और पी की पावर, पी कितना आपके पास वन अपॉन फोर, इसकी पावर आ जाएगी फोर और थ्री बाय फोर की पावर आ जाएगी ज़ीरो। फोर सी फोर को सॉल्व करेंगे वन आएगा और वन अपॉन फोर की पावर फोर यानी one upon two five six, ये इसकी प्रोबेबिलिटी आ गई। सेकंड पार्ट पे जाएंगे तो कह रहा है कि ओनली थ्री आर वाइट, केवल तीन वाइट है, तो फार्मूला बना four C three one upon four की पावर थ्री और यहाँ पर आ जाएगा थ्री अपॉन फोर की पावर वन।
फोर सी थ्री को सॉल्व करोगे फोर आएगा, ये आ जाएगा वन अपॉन सिक्सटी फोर और ये थ्री अपॉन में फोर, इससे ये कैंसिल, तो ये आ जाएगा आपके पास थ्री अपॉन सिक्सटी फोर। ये आप थ्री अपॉन में फोर की पावर थ्री आप इस तरह से भी छोड़ सकते हो। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट पर। तो थर्टी फर्स्ट में इसने बताया कि ten years ago Mister Mehra set up a sinking fund to save for his daughter higher studies. अपनी डॉटर की हायर स्टडी के लिए उन्होंने एक सिंकिंग फंड बनाया दस साल पहले। At the end of ten year he has received an amount of rupees ten lakh twenty one thousand seven sixty. अब दस साल के बाद उन्हें ये टोटल अमाउंट मिला, ये टोटल अमाउंट मिला, इसका मतलब ये है हमारे पास ए। तो सिंकिंग फंड के फार्मूले में ए होता है वो ये है। What amount did he put in the sinking fund at the end of every six month for the tenure which paid him five percent per annum compounded semi annually. तो आई कितना हो गया फाइव परसेंट, लेकिन सेमी एनुअली हो रहा है तो टू से आप डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा टू पॉइंट फाइव परसेंट यानी जीरो पॉइंट जीरो टू फाइव। ठीक है, और आपको ज़्यादा कैलकुलेट के चक्कर में पड़ना ही नहीं है, यहाँ पर जो वैल्यू होगी वही आपको वहाँ पर निकल के आएगी। टाइम कितना था दस साल, लेकिन सेमी एनुअली काउंट हो रहा है इसलिए एन की वैल्यू हो जाएगी टेन इंटू में टू, ये आ जाएगी ट्वेंटी। तो फार्मूले में सब कुछ आपको यहाँ पर क्लियर हो जाएगा कि आपने एन गलत निकाला है या सही निकाला है, आपने आर सही निकाला है, आई मतलब आर मतलब आई वो सही निकाला है या गलत निकाला है। अब आपको फार्मूला बस पुट करना है, आपको ये बताना है कि हर छः छः महीने बाद उन्होंने कितनी पेमेंट जमा करी, मतलब आर आपको निकालना है। तो फार्मूला हमारे पास ये वाला होता है इसमें, तो एक ही जगह आप पुट करो, आर हमें निकालना है one plus zero point zero two five इसकी power twenty minus one divided by I zero point zero two five. इसको करो आप क्रॉस मल्टीप्लाई, ट्वेंटी फाइव से अगर हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये मल्टीप्लाई होने के बाद आपके पास बनता है टू फाइव फाइव फोर फोर। इसकी वैल्यू हम रखेंगे ये one point six three eight six minus one, one में से आप इसको माइनस करोगे तो ये आ जाएगा zero point six three eight six. R की वैल्यू निकालेंगे तो टू फाइव फाइव फोर फोर को आप डिवाइड कर देंगे zero point six three eight six से। अब इसको जब आप डिवाइड करेंगे तो आपके पास जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है फोर्टी थाउजेंड, यानी हर छः छः महीने बाद जो पेमेंट जमा की गई वो थी रुपीज़ फोर्टी थाउजेंड।
उसके बाद आते हैं हम सेक्शन डी पे। पाँच नंबर का सेक्शन है, बड़ा इंपॉर्टेंट सेक्शन है। यहाँ पर कहता है कि a loan of rupees two lakh fifty thousand at the interest rate of six percent per annum compounded monthly is to be amortise by the equal payment. अब ये एमोर्टाइज वर्ड आ गया तो इसका मतलब ये नहीं कि एमोर्टाइजेशन वाला जो पूरा कंसेप्ट है वो आपको करना है। एमोर्टाइजेशन का मतलब होता है लोन धीरे धीरे कम होता रहता है, ठीक है। By equal payment at the end of each month for five year, पाँच साल तक ये पेमेंट आपको जमा करनी है। तो what is the size of each monthly payment, यानी ई एम आई कितना होगा and what is the total interest paid, और टोटल इंटरेस्ट कितना आप मिलाकर पे करोगे। तो आपके पास यहाँ पर लोन अमाउंट ये है दो लाख पचास हज़ार का, इंटरेस्ट रेट छः परसेंट है, लेकिन बारह से डिवाइड करेंगे तो वन बाई टू परसेंट उसको सॉल्व करोगे तो वो आ जाएगा zero point zero zero five. और टाइम यहाँ पर पाँच साल का है, बारह से मल्टीप्लाई करोगे तो पावर आ जाएगी, यानी सिक्सटी आ जाएगी। अब ई एम आई का फार्मूला आपको अप्लाई करना है। ई एम आई का फार्मूला होता है पी इंटू आई इंटू, अगर पावर आपको प्लस में दे रखी है तो ये वाला लगाना है, पावर प्लस में है तो ये वाला लगाना है, पावर माइनस में है तो ऊपर पी इंटू आई होता है और इसको उल्टा कर देते हैं और पावर यहाँ पर नेगेटिव हो जाती है। तो पी आपके पास है, कितना अमाउंट है, दो लाख पचास हज़ार, ठीक है, आई ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फाइव और वन प्लस आई तो one plus zero point zero zero five इसकी power sixty divided by one plus zero point zero zero five इसकी पावर सिक्सटी माइनस वन। इसको इससे मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव, डेसिमल के बाद तीन प्लेस आ रहे हैं यहाँ पर, तीन जीरो छोड़ दो। यहाँ पर इसकी वैल्यू पुट करेंगे, इसकी वैल्यू है one point three four eight nine divided by one point three four eight nine minus one, one three four eight nine और नीचे थ्री फोर एट नाइन, ठीक है। माइनस करेंगे तो zero point three four eight nine आएगा। डेसिमल यहाँ भी चार प्लेस के बाद होता है, यहाँ भी चार प्लेस के बाद होता है, तो उस डेसिमल को आप ख़त्म ही कर दो। अब बस इनको जितना काट सकते हो उतना काट के छोटा करो और इसको डिवाइड करो। तो डिवाइड करके ये हमारे पास बन रहा है four eight three two, four eight three two point six two five. या आप इसको दो प्लेस में लिखोगे तो आप इस तरीके से ऐसे लिख लो। ये तो बन गया आपकी ई एम आई। अब इसने पूछा आपसे टोटल इंटरेस्ट कितना पे कर रहे हैं। अब इंटरेस्ट निकालने के लिए क्या करना होता है हमें कि ई एम आई जो आती है इसको आप एन से मल्टीप्लाई करते हैं, उसमें से प्रिंसिपल माइनस करते हैं। ये बनता है हमारे पास टोटल इंटरेस्ट।
तो ई एम आई हमारी बनी four eight three two point six three. कितनी ई एम आई बनी? साठ ई एम आई बनी और दो लाख पचास हज़ार का लोन था। तो इन दोनों को जब आप मल्टीप्लाई करोगे, मल्टीप्लाई करके और माइनस करके हमारे पास वैल्यू आ रही है two six four nine five seven, two six four nine five seven point eight zero. तो ये आपके पास टोटल इंटरेस्ट जो आपने पे करा, लोन आपने लिया था दो लाख पचास हज़ार का, लेकिन इंटरेस्ट दे रहे हो आप दो लाख चौंसठ हज़ार नौ सौ सत्तावन रुपये और अस्सी पैसे। तो इंटरेस्ट ज़्यादा दे रहे हो और क्योंकि टाइम पीरियड बहुत ज़्यादा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में यहाँ पर कहता है कि Mrs Samita runs a bread factory and the record of her sale of a bakery item for the period of this. ये आपको डाटा दे रखा है। यहाँ कह रहा है by taking year 2017 as origin use method of least square to find the best fit trend line equation. यानी इक्वेशन आपको बतानी है ट्रेंड, ट्रेंड लाइन की। शो that the steps of, फिर आपको शो करने हैं स्टेप्स, तो वो तो शो करने पड़ेंगे, बिना उसके तो बनेगा ही नहीं। तो ईयर आपको ये दे रखा है 2015, 16, 17, 18 एंड 19। ठीक है, ये वाला कॉलम सेल्स, इसको हम वाई से डिनोट कर लेते हैं, 35, 42, 46, 41, 48। अब यहाँ पर एन हमें दिया हुआ है 5, एन 5 दिया हुआ है, तो जो ओरिजिन ईयर होगा उसका सेंट्रल वाला ईयर होगा। वैसे उसने क्वेश्चन में बता भी रखा है कि ओरिजिन ईयर आपको 2017 लेना है, क्वेश्चन में उसने बता भी रखा है। जब बता रखा है तो फिर तो आपको वही लेना पड़ेगा वैसे, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर आप यहाँ से एक्स निकालोगे तो इसमें से 2017 में से 2017 को माइनस करोगे 0 आ गया, ऊपर माइनस वन आएगा, फिर माइनस टू, नीचे प्लस वन प्लस टू। उसके बाद दो कॉलम चाहिए होते हैं हमें, एक्स स्क्वायर चाहिएगा और एक्स वाई चाहिए। तो एक्स स्क्वायर करेंगे 4 1 0 1 4, एक्स वाई मतलब इन दोनों कॉलम को मल्टीप्लाई करो, minus seventy minus forty two zero forty one और फोर्टी एट फोर जा चार अट्ठे बत्तीस, सोलह और तीन उन्नीस। अब यहाँ से इसको सॉल्व करो आप, तो देखो ये 41 और 42 को सॉल्व करोगे, इन दोनों से माइनस वन बचता है आपके पास, माइनस वन इसके साथ लगा दो सेवेंटी वन हो गया, मतलब 192 में से आपको 71 माइनस कर लेना है। तो कितना बनेगा, two minus one one, nine minus seven two, और यहाँ पर आ गया ये, तो 1 2 1 आ गया। इसका टोटल करेंगे 4 और 1 5 और 5 10, इसका तो 0 ही रहना है हमेशा। इसका करोगे 5 और 10 7 6 13, 14 और 8 22, बचे 2, 2 और 3 5 4 9 4 13 4 17 और 4 21, ये आ जाएगा आपके पास 212। अब यहाँ पर ए और बी की वैल्यू आपको निकालनी होती है। ए की वैल्यू होती है सिग्मा वाई अपॉन एन, तो सिग्मा वाई हमारे पास है कितना, 212, और एन है हमारे पास 5। तो 5 से डिवाइड करने की जगह आप इसको 2 से मल्टीप्लाई करो, 4 2 और 4, और डेसिमल लगा दो यहाँ पर, ये ए आ गया। और जो बी की वैल्यू हम निकालते हैं इसका फार्मूला होता है सिग्मा एक्स वाई अपॉन में सिग्मा एक्स स्क्वायर। तो ये है 121 अपॉन में 10, तो 10 से इसको डिवाइड करोगे 12.1। तो जो ट्रेंड लाइन की इक्वेशन है ये क्या बन गई, ये होती है ए प्लस बी एक्स। तो ए की जगह रखेंगे 42.4 प्लस 12.1 एक्स, ये ट्रेंड लाइन की इक्वेशन आ गई। अब इसके बाद सेकंड पार्ट और दिया हुआ है, इसमें 5 नंबर का ये क्वेश्चन दिया हुआ है। यहाँ कह रहा है demonstrate the technique to fit the best suited straight line trend by the method of 3 year moving average. अब यहाँ पर आपको सिर्फ 3 ईयर मूविंग एवरेज के हिसाब से जो ट्रेंड वैल्यूज है जो वो निकालनी है। ट्रेंड वैल्यू मतलब जो 3 ईयर मूविंग एवरेज हम निकालते हैं उसी को ट्रेंड वैल्यू बोलेंगे। तो उसके लिए आपको ये वाला कॉलम चाहिए और ये वाला कॉलम चाहिए, ठीक है। इन दोनों कॉलम्स को बस यूज़ करना है आपको इनमें से, बाकी तो आपको कुछ और यूज़ करना नहीं है। अब आपको यहाँ पर निकालना है 3 year moving total, 3 year moving total और 3 ईयर मूविंग एवरेज। दो कॉलम हमें बनाने हैं क्योंकि ये दो कॉलम आपको दोबारा लिखने पड़ेंगे। मैं इसको अभी ऐसे यूज़ कर रहा हूँ, ये दो कॉलम बस। तो आपको मेन तो आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी, इसकी ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आप इसका टोटल करेंगे, पहले 3 का टोटल करो, 5 और 2 7, 7 और 6 13, और लिखना कहाँ है, जो ये इन दोनों इन तीनों के सेंटर वाली वैल्यू है, मतलब पहली वाली वैल्यू छोड़ देंगे, यहाँ लिखेंगे, ठीक है, 4 4 8 4 12, 123। अगले का टोटल करोगे आप तो एक तरीका मैंने आपको ये बताया हुआ है कि आप ये देखोगे आपने 35 को छोड़ दिया, उसकी जगह आपने 41 को ले लिया, मतलब 6 बढ़ गए। तो टोटल करने की ज़रूरत ही नहीं, यहाँ पर सीधा लिख दो 129, क्योंकि 6 आपने इंक्रीज़ कर दिए। उसके बाद 42 को छोड़ोगे आप, 48 को ले रहे हो, यानी फिर से आपका 6 बढ़ गए, तो इसमें 6 बढ़ाओगे तो आ जाएगा 135। अब आप इनकी एवरेज निकालो, उसके लिए 3 से डिवाइड करना पड़ेगा, 3 4 ज़ा ट्वेल्व और 3 1 ज़ा 3, यहाँ पर आ जाएगा 3 4 ज़ा ट्वेल्व, 3 3 ज़ा नाइन, 3 4 ज़ा ट्वेल्व, 3 5 ज़ा फिफ्टीन। तो 41, 43 और 45 ये बन जाएगी इसकी मूविंग एवरेज, ठीक है। अब इसमें आगे कह रहा है कि also draw the trend line. अब ट्रेंड लाइन को भी आपको ड्रॉ करके दिखाना है, तो इसमें आपको ग्राफ भी बनाना है। तो ग्राफ जब आप बनाओगे, एक्स की वैल्यू आपको लेनी है, आ, ये वाली वैल्यू जो ईयर है वो आपको इधर लेना है, 2015 से स्टार्ट है ना, 15, मैं शॉर्ट में लिखता हूँ 16, 17, 18, 19, यहाँ पर लिखो आपने लिया है यहाँ पर ईयर, और ये वाली वैल्यू क्या है, सेल्स। तो यहाँ पर आप ऐसे दिखाओगे, यहाँ पर सेल्स इन रुपीज़, अब सेल्स आपके पास क्या है, यहाँ पर देखो थर्टीज़ की लाइन में है, यहाँ पर भी जो एवरेज आ रही है आपको एक तो ये वाला कॉलम चाहिएगा ग्राफ में और एक ये वाला कॉलम चाहिएगा, ये दो कॉलम आपको ग्राफ में बनाने हैं। तो अब यहाँ पर देखो थर्टीज़ में लाइन है तो आप टेन टेन का गैप ले लो, टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी फिफ्टी, ठीक है। या फिर हम एक काम ये कर सकते हैं, क्योंकि सारा ज़्यादातर फोर्टीज़ में ही है, तो हम सीधा थर्टी से अगर स्टार्ट कर लें, थोड़ा गैप आपका अच्छा बन जाएगा उसमें। थर्टी से अगर हम स्टार्ट कर लेते हैं, इसको मैं थर्टी ले लेता हूँ, इसको थर्टी फाइव ले लेता हूँ, इसको फोर्टी, इसको फोर्टी फाइव और इसको फिफ्टी। आप ऐसे भी ले सकते हो, क्योंकि जब हम टेन ट्वेल्व थर्टी लेंगे तो ज़्यादातर वैल्यू फोर्टीज़ में है, तो बहुत बिल्कुल क्लोज क्लोज बनेगा, आपको थोड़ा प्लॉट करने में दिक्कत आएगी। अब यहाँ पर देखो टू थाउजेंड फिफ्टीन के सामने आपको थर्टी फाइव पे मार्क करना है, तो ये आपने मार्क करा थर्टी फाइव पर। उसके बाद फिर फोर्टी टू, तो फोर्टी टू यहाँ पर आ जाएगा कहीं, ग्राफ में सही बनेगा, अभी थोड़ा अंदाजे से हम बना रहे हैं। फोर्टी सिक्स, फिर फोर्टी वन, उसके बाद फिर फोर्टी एट, ठीक है। इनको ज्वाइन करो, ये ज्वाइन कर दिया। अब यहाँ पर लिख देना एक्चुअल लाइन, क्योंकि यहाँ मैं तो कलर से यूज़ कर रहा हूँ, आपको तो वहाँ पेंसिल से यूज़ करना है, तो एक्चुअल लाइन लिखो। उसके बाद बनानी है आपको ट्रेंड लाइन। अब यहाँ पर पहले वाला जो स्टेप है ना ये छोड़ देना आपको, अगले ईयर से स्टार्ट करना है, उसके सामने फोर्टी वन यानी सिक्सटीन के सामने फोर्टी वन पे मार्क करो। सिक्सटीन के सामने फोर्टी वन पे मार्क करेंगे, हमारे पास ये फोर्टी टू था तो इससे थोड़ा सा ही नीचे रहेगा, फिर फोर्टी थ्री, तो फिर फोर्टी थ्री, उसके बाद फिर फोर्टी फाइव। तो इस, इस लाइन को आप ऐसे डॉटेड लाइन में दिखा देना, ठीक है। ये लाइन बनेगी आपकी ट्रेंड लाइन। तो ये एक्चुअल लाइन, ट्रेंड लाइन, ये दोनों लाइन आपको बना के दिखानी है, तब जाके क्वेश्चन आपका कंप्लीट होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, यहाँ कहता है the amount of oil pumped from one of the well decreases at the continuous rate of ten percent per year. जो ऑयल का हमारे पास कुआँ है, ठीक है, हमारे पास तो कम है, ईरान इराक में ज़्यादा कुएँ हैं, वहाँ से वो जो निकाल रहे हैं तो वो कितना कम होता जा रहा है, डिक्रीज हो रहा है continuous at the rate of ten percent per year, हर साल दस परसेंट वो कम होता जाता है। तो when will the well output fall to one fourth of its present value, जो अभी उस समय ऑयल जितना है उसका वन फोर्थ होने में उसे कितना टाइम लगेगा ये आपको बताना है। तो इस तरह के क्वेश्चंस में आपको हमेशा स्टार्ट करना है, आपको एक वैल्यू ले लेनी है, पी मान लो, कुछ भी मान लो, let P be the quantity of oil, Quantity of oil at any time t, ठीक है, किसी एक पर्टिकुलर टाइम पर क्वांटिटी जो है ऑयल की पी है। अब किस रेट से चेंज हो रही है, टेन परसेंट पर ईयर चेंज हो रही है। तो यहाँ पर आपको ले लेना है D P by D T is equals to ten percent. Ten percent किसका चेंज हो रहा है, पी का चेंज हो रहा है, मतलब जितनी क्वांटिटी थी उसका टेन परसेंट डिक्रीज हो रहा है। तो डिक्रीज हो रहा है तो यहाँ पर माइनस का साइन और लगा देना, अगर बढ़ रहा है तो प्लस रहने दो, माइनस हो रहा है तो कम कर दो। तो D P by D T आ जाएगा minus ten upon hundred P, ये इससे कैंसिल, डी टी को आप इधर लेके जाओ तो ये बन गया डी पी अपॉन में पी, आ जाएगा माइनस वन अपॉन में टेन डी टी। उसके बाद इसको इंटीग्रेट करो, तो इंटीग्रेट करेंगे ये आ जाएगा लॉग पी, यहाँ आ जाएगा minus one upon ten T plus में सी, ये बनेगी पहली इक्वेशन। उसके बाद आपको हर क्वेश्चन में इस तरह के जो भी क्वेश्चन आप करोगे सबसे पहले आपको टी को जीरो पुट करना है। टी को जीरो पुट करोगे, आपको देखोगे इनिशियल वैल्यू कुछ दी है नहीं दी है, तो आप ये मान के चलो टी इक्वल्स टू जीरो पर पी की जो वैल्यू है वो पी नॉट होगी। तो यहाँ पी की जगह आप पी नॉट पुट करो, minus one upon ten T, यह आ जाएगा लॉग ऑफ पी नॉट। इस पी नॉट को आप इधर लेके जाओ, यहाँ पर, यहाँ तो हमें वैल्यू पुट करनी है ना, ये तो अगला स्टेप लिख दिया मैंने। तो यहाँ पर टी की जगह ज़ीरो पुट करोगे तो ये ज़ीरो हो जाएगा, प्लस में यहाँ पर आ जाएगा सी। तो सी की वैल्यू हमें निकालनी है, सी की वैल्यू मिल गई आपको लॉग ऑफ पी नॉट। तो फर्स्ट इक्वेशन पर आएंगे वापस, यहाँ से लिख देंगे log P equals to minus one upon ten T plus में लॉग ऑफ पी नॉट। इस लॉग ऑफ पी नॉट को आप इस साइड ले आओ, इन दोनों को लॉग की प्रॉपर्टी लगाकर इकट्ठा कर दो, तो ये आपके पास बन गई एक सेकंड इक्वेशन। अब आगे कहता है कि जो उसके अंदर जितना टोटल अभी प्रेजेंट है, स्टार्टिंग में जितना भी था उसके पास, उसका वन फोर्थ होने में उसे टाइम कितना लगेगा। तो टाइम आपको निकालना है, अगर P की value P naught by four है तो आपको टाइम की वैल्यू बतानी है। तो यहाँ पर आप लॉग P की जगह आप कर, कर दो यहाँ पर पी नॉट अपॉन में फोर, जो पी नॉट नीचे लिखा हुआ था इसको आप ऐसे ही रहने दो, ये minus one upon ten T ये हो जाएगा कैंसिल, इसको आप ऊपर लेके जाओ अगर आप लॉग में रेसिप्रोकल करते हो आर्ग्यूमेंट का तो साइन उसका चेंज हो जाता है, यहाँ माइनस आ जाएगा, इधर से ये minus one upon ten t है, इससे ये कैंसिल कर देना। लॉग फोर, अब आपको लॉग फोर की वैल्यू दे रखी है तो ठीक है, या लॉग टू की वैल्यू दे रखी है तो उसको टू में कन्वर्ट कर लो, लेकिन हमें लॉग फोर की वैल्यू दे रखी है सीधी वन पॉइंट थ्री एट सिक्स, इसको आप यहाँ पर पुट करो और टेन यहाँ इंटू हो जाएगा, तो जो टाइम आएगा आपका वो आ जाएगा थर्टीन पॉइंट एट सिक्स ईयर्स, यानी इतने सालों के अंदर जितना भी उसके अंदर था ऑयल उसका वन फोर्थ रह जाएगा। अब इसके ऑप्शन में आपको एक क्वेश्चन दे रखा है डिफरेंशियल इक्वेशन का। इसमें कहता है कि find the differential equation of each of the following family of all circles which touches the x axis at origin. तो यानी किन सर्कल के बारे में बात कर रहा है, जो सर्कल एक्स एक्सिस को ओरिजिन पे टच करते हैं, ये आपका ओरिजिन है, यहाँ से टच करते हुए जा रहे हैं। अब टच करते हुए जा रहे हैं क्योंकि सर्कल तो सिमेट्रिक होता है, तो जितना ये इधर बनेगा उतना इधर बनेगा। अगर मैं थोड़ा सा भी इधर कर दूंगा तो ओरिजिन से टच नहीं करके जाएगा ये, फिर ये कहीं और से चला जाएगा। ऐसे यहाँ पर कह रहा है कि भाई फैमिली ऑफ सर्कल का मतलब है ऐसे सर्कल की आपको इक्वेशन बनानी है जो सर्कल यहाँ से टच करते हुए जा रहे हैं। अब ऐसा आप कोई भी सर्कल उठाओगे, आपको एक सर्कल उठा के चलना, आपने यहाँ पर इसका सेंटर ले लिया, क्योंकि सेंटर इसका वाई एक्सिस पर लाई कर रहा है तो इसके सेंटर के कोऑर्डिनेट बनेंगे जीरो के। सेंटर को हम नॉर्मली एच के लेते हैं, लेकिन ये एक्स एक्सिस को टच कर रहा है इसलिए यहाँ से जीरो से जो वाई की वैल्यू आएगी इसमें वो कुछ ना कुछ होगी, एक्स की वैल्यू इसमें जीरो हो जाएगी। दूसरी चीज़, क्योंकि ओरिजिन को टच कर रहा है इसलिए ये जो डिस्टेंस होगा इसका ये भी के के बराबर ही होगा। तो जब हम इक्वेशन लेंगे सर्कल की, सर्कल की जब हम इक्वेशन लेंगे स्टैंडर्ड फॉर्मेट ये होता है x माइनस एच का square y minus k square is equals to r square. अब इस कंसेप्ट की वजह से अगर आप फिगर बना के समझ लोगे ना तो कंसेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। अभी क्या हो रहा है यहाँ पर एच के आर तीन आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है, लेकिन यहाँ पर इस क्वेश्चन के अंदर क्योंकि एच की वैल्यू जीरो हो जाएगी और जो रेडियस है ये भी के के बराबर हो जाएगा, तो सिर्फ आपके पास एक ही कांस्टेंट बचेगा। अब एक कांस्टेंट बचता है तो हम एक बार डेरिवेटिव करते हैं, तीन कांस्टेंट होते तो तीन बार डेरिवेटिव करना पड़ता। आप सोच लो, आप अगर आपने ये चीज़ नहीं समझी, आपने तीन कांस्टेंट लेके सॉल्व कर दिया, बहुत लंबा चौड़ा आंसर हो जाएगा और आंसर भी आपका गलत ही आएगा। तो यहाँ से इसको सिंप्लीफाई करा, इसको भी आप स्क्वायर कर लो पहले। अब हमें एक बार डेरिवेटिव करना है और आर्बिट्रेरी कांस्टेंट को हमें ख़त्म करना है, तो इसको आप उधर लेके चले जाओ पहले। अभी हम डेरिवेटिव करेंगे तो अभी ख़त्म नहीं होगा के, क्योंकि y साथ में है, तो इसके लिए क्या करो, y को इधर ले आओ।
अब आप डेरिवेटिव करोगे तो यहाँ क्वोशेंट रूल लग जाएगा और ये खत्म हो जाएगा। तो यहाँ क्वोशेंट रूल लगाओ, इसका डेरिवेटिव करेंगे टू एक्स वाई स्क्वायर का टू वाई, फिर इंटू में वाई वन, वाई वन मतलब फर्स्ट डेरिवेटिव, इंटू में डिनोमिनेटर, फिर माइनस का sign, numerator as it is, फिर डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव वाई वन, ये आ जाएगा ज़ीरो और डिवाइड में आएगा डिनोमिनेटर का स्क्वायर। इसको उधर ले जाओगे ज़ीरो ही हो जाएगा। यहाँ से इसकी ब्रैकेट आप खोलोगे तो टू एक्स वाई, यहाँ पर आ जाएगा टू वाई स्क्वायर, फिर y one minus x square y one minus y square y one. तो यहाँ पर देखो टू एक्स वाई, ये टर्म डिफरेंट है, ये वाई स्क्वायर वाई वन इधर भी है इधर भी है, टू में से वन माइनस करोगे तो वन आ जाएगा, यानी ये बचेगा और यहाँ से ये आ जाएगा। तो ये आपके पास इसकी डिफरेंशियल इक्वेशन बन जाएगी। अब इसमें कॉमन निकाल के लिखना चाहते हो कॉमन निकाल के लिख दो, या फिर आप इसको ऐसे भी छोड़ दोगे तो भी आपका आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, इसमें कहता है कि Rahul is at the wholesale market to purchase folding table and chair. Rahul को मार्केट से फोल्डिंग चेयर और टेबल जो है वो खरीदनी है। To later sell them at his furniture shop, और बाद में वो उसे बेचेगा। ही हैज़ ओनली, तो हम मान लेते हैं कि जो फोल्डिंग टेबल है ये एक्स है और ये वाई है, इस तरह से आपको स्टेटमेंट में इसको लिख देना है। अब उसके कहता है कि he has only rupees this to spend and his van has space to carry at the most twenty item. अब वो जो वैन लेके गया ना सामान लेने के लिए, उसमें वो बीस से ज़्यादा आइटम रख नहीं सकता। तो बीस से ज़्यादा अगर वो खरीद लेगा तो कहाँ लेके जाएगा, सर पे थोड़ा ना उठा के लेके जाएगा। तो इसलिए दोनों का जो टोटल आएगा एक्स प्लस वाई, ये आना चाहिए लेस देन इक्वल्स टू ट्वेंटी, ये पहली कंडीशन हुई। और जो वो खर्चा कर रहा है, टेबल उसको पड़ती है तीन सौ साठ रुपये की एक टेबल, और हमने एक्स टेबल खरीदी है तो तीन सौ साठ एक्स प्लस चेयर उसकी इतनी है टू फोर्टी की, तो टू फोर्टी वाई। अब इसकी भी जो क्वांटिटी है, तो उसका जो टोटल कॉस्ट है उसके पास इतने ही रुपए हैं इस पर स्पेंड करने के लिए, तो इसकी जो वैल्यू है वो इससे कम होनी चाहिए। ये बना सेकंड कंस्टेंट, लेकिन इसमें पहले आप कॉमन निकाल लो, तो जीरो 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 कॉमन निकल गया, उसके अलावा बारह से भी कॉमन निकल जाएगा, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट और ट्वेल्व एट ज़ा नाइन्टी सिक्स। ये आपके पास सेकंड कंस्टेंट आ गया, ठीक है। उसके बाद फिर कहता है कि back at his shop he plan to sell table at a profit of rupees twenty two and chair at a profit of rupees eighteen. तो टेबल को इन प्रॉफिट पर बेचता है, उससे पहले आपको एक कंस्टेंट और लिख लेना है, इसको भूलना नहीं है बिल्कुल भी।
और जो z आपका बनेगा ये आएगा twenty two x plus eighteen y. अब z को क्या करना है, प्रॉफिट है तो मैक्सिमाइज ही करना होगा। Given that he can sell all the item that he purchase, how many table and chair shall he purchase in order to maximize his profit. अब यहाँ पर आपको ना मेथड का नाम नहीं दिया तो आप कोई सा भी मेथड यूज़ करो, ठीक है। आप पहले तो ग्राफ बनाओगे इसका, ग्राफ में एक्स वाई, एक्स को जीरो करोगे वाई ट्वेंटी, वाई को जीरो करोगे एक्स ट्वेंटी, ये लाइन आ जाएगी। उसके बाद फिर यहाँ एक्स जीरो करते हैं तो वाई आ जाएगा ट्वेंटी फोर, और वाई जीरो करेंगे तो एक्स आ जाएगा सिक्सटीन। अब इसका शेडेड पोर्शन दोनों में क्योंकि लेस का साइन आ रहा है तो शेडेड पोर्शन इसका टू वार्ड्स ओरिजिन आएगा, मतलब ये वाला आपका शेडेड पार्ट आ गया। कॉर्नर पॉइंट एक ये आ गया जीरो जीरो, एक ये आ गया, एक ये आ गया, और ये वाला कॉर्नर पॉइंट आप निकाल लेंगे इन दोनों इक्वेशन को सिंप्लीफाई करने के बाद। तो इनको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आ रही है एट और ट्वेल्व, ठीक है। फर्स्ट और सेकंड दोनों को आप सिंप्लीफाई करो, किसी भी मेथड से करो, जैसे मैंने पीछे एक मैं आपको करके भी दिखाया। अब ये आपके पास कॉर्नर पॉइंट आ गए, इनको आप पुट करो, टेबल बना दो। एरिया हमारा अनबाउंडेड है तो जो भी आंसर निकल जाएगा कॉर्नर पॉइंट से निकल जाएगा। कॉर्नर पॉइंट जीरो जीरो हो गया, सिक्सटीन जीरो हो गया और जीरो ट्वेंटी। उसके अलावा एक पॉइंट हो रहा है हमारे पास एट और ट्वेल्व। जीरो जीरो से तो जीरो हो जाएगा, सिक्सटीन को यहाँ पुट करोगे, सोलह दूनी बत्तीस और तीन पैंतीस, थ्री फिफ्टी टू आ जाएगा, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, ये आ जाएगा थ्री सिक्सटी। यहाँ पर पुट करोगे वन सेवेंटी सिक्स और बारह को अठारह से मल्टीप्लाई करने के बाद फिर इसको ऐड करोगे तो आ जाएगा थ्री नाइन्टी टू। और यहीं से हमें मैक्सिमम प्रॉफिट मिल रहा है। तो आप लास्ट में स्टेटमेंट में लिख देंगे maximum profit is rupees three ninety two if he purchase folding table is eight and chair is twelve. Last में स्टेटमेंट में आंसर फिर ज़रूर देना है, मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, स्टेटमेंट में आंसर आपको ज़रूर अपने देने हैं। अब इसके ऑप्शन में ये क्वेश्चन आपको मिल गया। तो यहाँ पर कहता है कि David want to invest at most rupees twelve thousand in bond A and bond B. तो बॉन्ड ए और बॉन्ड बी में इन्वेस्ट करना चाहता है, इतने ही रुपए वो इन्वेस्ट कर सकता है। According to the rule he has to invest at least rupees two thousand in bond A. तो वो बॉन्ड ए लेता है तो उसमें उसको इतना इन्वेस्ट जरूर करना पड़ेगा। तो मान लेते हैं कि जो बॉन्ड ए है वो कितने रुपए के खरीद रहा है, वो एक्स रुपए के बॉन्ड खरीद रहा है। तो इसकी जो वैल्यू होगी एक्स की वो greater than equals to two thousand होगी। एक कंस्टेंट ये हो गया। और जो बॉन्ड बी वो खरीदेगा उसमें भी आप उसको कम से कम चार हज़ार रुपये लगाने पड़ेंगे।
ये कंस्ट्रेंट हो गया। उसके अलावा बॉन्ड ए और बी दोनों में मिलाकर वो इतने पैसे लगा सकता है, एक्स प्लस वाई, इसकी जो वैल्यू है वो आ गई ट्वेल्व थाउजेंड से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अब अगर ये दोनों आपके पास आ गए हैं तो x ग्रेटर देन जीरो और वाई ग्रेटर देन जीरो लिखने का कोई फ़ायदा नहीं है, पर आप लिख भी दोगे तो कोई ऐसा नहीं है कि वही गलत है। आप लिखना चाहो लिख दो, नहीं लिखना चाहो इस क्वेश्चन में छोड़ सकते हैं, क्योंकि x की वैल्यू आपको ये दे रखी है मिनिमम, इतना तो होना ही चाहिए। अब आगे कहता है कि if the rate of interest on the bond A and B are eight percent and ten percent, ये बनेगा z। एट परसेंट का मतलब हो गया eight upon hundred x, ten percent का मतलब हो गया टेन अपॉन हंड्रेड वाई। काटने पीटने की इसे ज़रूरत है नहीं, आपको इसको करना है प्रॉफिट को मैक्सिमाइज। तो सेम क्वेश्चन पिछला जो हमने करा था उसी की तरह रहेगा। ग्राफ बनाओगे, x की वैल्यू ज़ीरो तो y की वैल्यू ट्वेल्व थाउजेंड और y की ज़ीरो तो x की ट्वेल्व थाउजेंड, ये लाइन आ जाएगी। उसके बाद x की वैल्यू टू थाउजेंड है तो इसकी लाइन ऐसे आ जाएगी, और y की वैल्यू फोर थाउजेंड है, इसकी लाइन ऐसे आ जाएगी। तो अब यहाँ जो शेडेड पोर्शन है वो आप देखोगे यहाँ पर इन दोनों में फॉल्स आएगा, यानी दोनों में अवे फ्रॉम ओरिजिन जाएगा, इसमें टूवर्ड्स ओरिजिन आएगा। तो जो शेडेड पोर्शन है आपका वो ये वाला बनेगा, ये छोटा सा पार्ट। अब इसके आप कॉर्नर पॉइंट निकालोगे तो इसके कॉर्नर पॉइंट बन जाएंगे। तो ये वाला तो बनेगा, इसमें देखो x की वैल्यू टू थाउजेंड है, y की वैल्यू फोर थाउजेंड है, तो ये तो बन गया आपके पास टू थाउजेंड फोर थाउजेंड। ये वाला निकालोगे तो इसमें ये वाली लाइन और ये वाली लाइन, यानी y की वैल्यू फोर थाउजेंड है तो x की एट थाउजेंड आ जाएगी, तो एट थाउजेंड और y की वैल्यू फोर थाउजेंड। इस वाले पॉइंट में x की वैल्यू टू थाउजेंड रहेगी और y की वैल्यू टेन थाउजेंड। तो ये तीन कॉर्नर पॉइंट आ जाएंगे, इन तीनों को आपको यहाँ रखना है। Z आपके पास ये है, तो कॉर्नर पॉइंट एक तो है आपके पास टू थाउजेंड और फोर थाउजेंड, फिर यहाँ पर आएगा एट और फोर, उसके बाद आएगा टू और टेन। अब यहाँ पर जब आप कैलकुलेशन करोगे तो नीचे इन दोनों के हंड्रेड है, तो यहाँ से दो जीरो तो आप वैसे ही कम कर देना। यहाँ पर ट्वेंटी रह गया, ट्वेंटी एट जा वन सिक्सटी और यहाँ पर हो गया फोर हंड्रेड, तो कितना आ जाएगा फाइव सिक्सटी। ठीक है, यहाँ पर पुट करोगे एट्टी लेना, एट एट जा सिक्सटी फोर, तो सिक्स फोर्टी, प्लस इसको मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पर आ जाएगा 400, तो ये आ जाएगा 1040। तो यहाँ पर पुट करोगे ये आ जाएगा 160, और यहाँ पर पुट करोगे तो ये आ जाएगा 1000, क्योंकि यहाँ पर चार जीरो है, तो 1000 ये और 160 यानी 1160। तो यहीं पर ही आपको मैक्सिमम प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है, मैक्सिमम प्रॉफिट हो रहा है। अगर आप पहले बॉन्ड में इतने पैसे लगाते हो, दूसरे में इतने पैसे लगाते हो, तो आपको इतना फ़ायदा इसमें होगा। तो इस तरीके से आपको ये बताना है। उसके बाद हम चलते हैं सेक्शन सी पर, सॉरी सेक्शन ई पर। अब सेक्शन ई में आपके पास एक केस स्टडी है रेसेस एंड गेम्स में से। क्या कहता है, in a kilometre race A gives B a start of 40 metre. A जो है बी को 40 मीटर का स्टार्ट दे रहा है। तो मैं पहली कंडीशन यहाँ ड्रॉ कर लेता हूँ। ए बी को स्टार्ट दे रहा है कितना, 40 मीटर्स का। ए विंस बाय 19 सेकेंड, और ए जो है वो 19 सेकेंड्स में जीत जाता है। बी इधर है, ए इधर पहुँच गया, यहाँ पर टाइम लगा 19 सेकेंड्स का। और उसके बाद फिर एक कंडीशन और दे रखा है, if in a kilometre race A gives B a start of 30 second. अब ए ने बी को टाइम का स्टार्ट दिया, 30 सेकेंड का स्टार्ट दिया। ए इधर है और बी को इसने 30 सेकेंड का स्टार्ट दे दिया, यानी इसके 30 सेकेंड बाद ए ने रेस करनी स्टार्ट करी। And then B wins by 40 metre. इस बार लेकिन बी जो है वो रेस जीत गया, कितने मार्जिन से, 40 मीटर के मार्जिन से। अब आपको ये इन्फॉर्मेशन से ये चीज़ें बतानी है। In first case find the time taken by B to complete the race. फिर पहले एक चीज़ करते हैं, पहले इन दोनों सिचुएशन को समझ के यहाँ से हम इक्वेशंस बनाते हैं और ए बी की स्पीड निकालने की कोशिश करते हैं। ए की स्पीड ये कह रहा है वैसे एक्स है और बी की स्पीड यहाँ पर वाई है। तो अब यहाँ पर ये कह रहा है कि ए ने बी को स्टार्ट दिया, कितना, 40 मीटर का स्टार्ट दिया, और ए जो है वो 19 सेकेंड से रेस जीत गया। तो पहली कंडीशन में, in first condition distance for A, A ने कितना डिस्टेंस कवर किया, डिस्टेंस आ गया ए का कितना पूरा, क्योंकि वो तो रेस जीता है, 1 किलोमीटर मतलब 1000 मीटर, और इसका जो टाइम है वो मान लेते हैं टी सेकेंड इसको टाइम लगा। तो यहाँ से इसकी स्पीड कितनी हो जाएगी, स्पीड होगी डिस्टेंस अपॉन में टाइम, मीटर पर सेकेंड। अब हम बात करते हैं बी की, डिस्टेंस फॉर बी। अब क्योंकि ए ने बी को 40 मीटर का स्टार्ट दे दिया, तो 1000 में से 40 मीटर तो उसके ऑलरेडी कवर हो गए ना, तो बचे कितने, 960। इस 960 मीटर को कवर करने में बी को टाइम कितना लगा, तो उसने बता रखा है कि ए जो है वो 19 सेकंड से रेस जीत गया, तो अगर ए को टी सेकंड लगे होंगे तो बी को टी प्लस 19 सेकंड्स लगे। तो इसके हिसाब से इसकी स्पीड निकालेंगे तो ये आ जाएगी 960 अपॉन में टी प्लस 19 मीटर पर सेकेंड। ये पहली सिचुएशन से आपने ये डाटा कलेक्ट कर लिया दोनों का। अब हम दूसरी सिचुएशन पर आते हैं। दूसरी सिचुएशन में इसने कहा कि ए ने बी को 30 सेकेंड का स्टार्ट दिया और बी जो है वो 40 मीटर से जीत गया। अब बी 40 मीटर से जीता है, इसका मतलब जो ए ने जो टाइम डिस्टेंस कवर किया यहाँ तक का, ए ने डिस्टेंस कवर किया 960 मीटर का, और तब तक बी ने अपनी रेस पूरी कर ली, यानी बी ने पूरा डिस्टेंस कवर किया कितना, 1000 मीटर का। इन सेकंड कंडीशन यहाँ पर इनका आप निकालो टाइम, दोनों के टाइम में कितना फ़र्क आ रहा है। टाइम में दोनों के ए ने बी को 30 सेकंड का वो दिया था, टाइम दिया था। ए ने बी को कहा था भाई तुम 30 सेकंड पहले भाग लो, तो यानी जब वो उसने बी ने रेस कंप्लीट करी या ए ने रेस कंप्लीट करी तो ये टाइम का डिफरेंस तो रहेगा। जो ए ने रेस कंप्लीट करी पूरे कितनी 1000 मीटर की उसने रेस कवर करी, तो दोनों का जो टाइम का डिफरेंस है, time taken by time taken by A minus time, oh sorry B minus time taken by A, ये आपके पास 30 है। ए ने जितना भी टाइम लिया हो, बी ने जितना भी टाइम लिया हो, लेकिन ए ने बी को पहले 30 सेकंड पहले भगा दिया था, यानी दोनों के टाइम में 30 सेकंड का डिफरेंस है। अब अगर हम यहाँ से बी का टाइम निकालें, टाइम का फार्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। तो डिस्टेंस कितना होगा, बी ने क्योंकि रेस पूरी जीती है, यानी पूरा उसने 1000 मीटर का डिस्टेंस कवर किया, और उसकी स्पीड कितनी थी, स्पीड थी बी की ये 960 अपॉन टी प्लस 19। इसमें से आपको माइनस करना है टाइम टेकन बाय ए। अब ए ने डिस्टेंस कितना कवर किया, ए ने यहाँ तक, जब बी ने रेस पूरी कर ली थी तब तक ए ने यहाँ तक का डिस्टेंस कवर किया था, यानी 960 मीटर का डिस्टेंस कवर किया था, ठीक है। और इसकी जो स्पीड थी वो कितनी थी, ए की स्पीड थी 1000 अपॉन में टी, और ये आपके पास 30 के बराबर है। इस इक्वेशन को सॉल्व करके टी निकल जाएगा, फिर उसके बाद बाकी सारी चीज़ें निकल जाएंगी। टी प्लस नाइनटीन को ऊपर लेके जाते हैं और इसको हम कैंसिल करते हैं। 4 से इसको काटेंगे ये 24 पे कट जाएगा, 4 से इसको काटेंगे 25 पे कटेगा, तो आ जाएगा 25 इंटू में T plus nineteen divided by twenty four. ऐसे ये टी ऊपर चला जाएगा, ये भी कटने के बाद आ जाएगा 24 अपॉन में twenty five T is equals to thirty.
अब आप ले लेंगे इसका एलसीएम, पच्चीस चौक सौ और पच्चीस दूनी पचास और दस साठ। इसे इसको डिवाइड करेंगे पच्चीस आएगा, पच्चीस को यहाँ छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस को इन दोनों से आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये आ जाएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव टी। और छः सौ पच्चीस को अगर हम उन्नीस से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आता है वन वन एट सेवन फाइव। इससे इसको डिवाइड करेंगे चौबीस आएगा, चौबीस को चौबीस से मल्टीप्लाई करोगे five seventy six T equals to thirty. Six twenty five में से इसको माइनस करोगे, पंद्रह में से छः गए नौ, ग्यारह में से सात गए चार, फोर्टी नाइन टी और प्लस में वन वन एट सेवन फाइव, इसको उधर ले जाके मल्टीप्लाई कर दो, छः टी अट्ठारह, इसको वहाँ ले जाके माइनस करो तो आ जाएगा पाँच, नौ में से सात दो, नौ में से आठ एक, सात में से एक गए छः, सिक्स वन टू फाइव। और सिक्स वन टू फाइव को आप डिवाइड करोगे फोर्टी नाइन से तो आपके पास टी की वैल्यू आ जाएगी वन ट्वेंटी फाइव। ठीक है, टी की वैल्यू वन ट्वेंटी फाइव आ गई। अब देखो क्या क्या आपसे पूछा गया है। In first case find the time taken by B. B ने टाइम कितना लिया था? बी का टाइम था टी प्लस नाइनटीन, तो पहले का आंसर आ गया one twenty five plus nineteen, one forty four seconds. तो सेकंड वाले पार्ट में कहता है if A gives a start of thirty second to B, A B को थर्टी सेकेंड का स्टार्ट दे रहा है, मतलब ये वाले केस की बात कर रहा है। Then how much time does A run for, तो ए कितने टाइम के लिए भागा? तो जब रेस जब तक खत्म हुई, रेस खत्म हुई यानी बी जीत गया, तब तक ए ने डिस्टेंस कवर किया था नाइन सिक्सटी। तो टाइम कितना लगेगा इसको? तो डिस्टेंस कवर करना है नाइन सिक्सटी, स्पीड कितनी है? स्पीड है ए की वन थाउजेंड अपॉन में टी, तो वन थाउजेंड अपॉन में टी, टी आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव। इसको आप ऊपर ले जाओ, ये कैंसिल करो या सीधा इसको काट ही देते हैं यहीं पर, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौक सौ, चार से हम इसको काट देते हैं, ये इधर आ जाएगा, तो ये चौबीस पंजे एक सौ बीस, वन ट्वेंटी सेकेंड्स। थर्ड में कहता है कि what is the time taken by A to run a kilometre. A को एक किलोमीटर भागने के लिए कितना डिस्टेंस कवर कर, कितना टाइम लगेगा, तो वो तो हमने निकाल ही रखा है ये, इसकी उसका टाइम कितना था जो स्टार्टिंग में टी, टी कितना था हमारे पास वन ट्वेंटी फाइव, तो थर्ड का ऑप्शन तो बन जाएगा ट्वेंटी फाइव, वन ट्वेंटी फाइव। ठीक है, फोर्थ में फिर इसके ऑप्शन में आपको दिया हुआ है A can run twenty two point five by B run twenty five by what distance B beat A in a kilometre race. ये कह रहा है कि जब ए जो है ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव भागता है तो बी ट्वेंटी फाइव मीटर भागता है, तो इसमें ए बी को कितने डिस्टेंस से हरा रहा है। यहाँ पर हम कर लेते हैं और वाला ऑप्शन, तो ए और बी की जो रेशो हो गई ये होगी ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव और इसकी आ गई ट्वेंटी फाइव। तो अब ये पूछ रहा है कि by what distance B beat A, यानी बी रेस पूरी करेगा, कितनी रेस है एक किलोमीटर की, एक किलोमीटर को कवर करने का मतलब एक हज़ार मीटर, तो इसको एक हज़ार अगर बनाना है तो चालीस से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ऊपर मल्टीप्लाई करोगे आ जाएगा चार पंजे बीस, चार दूनी आठ और दो दस, चार दूनी आठ और एक नौ, नीचे आ जाएगा ये आपके पास एक हज़ार। यानी बी जब एक हज़ार कवर करता है तो ए नौ सौ मीटर कवर करता है, यानी B beats A, B beats A by hundred metre. तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट में कहता है कि tank with a rectangular base and rectangular side of length x metre. Length आपको एक्स मीटर दे रखी है, विड्थ आपको वाई मीटर दे रखी है। Open at the top is to be constructed so that the depth is one metre. तो लेंथ एक्स हो गई, एल एक्स हो गया, विड्थ वाई होगी और हाइट उसकी वन होगी और वॉल्यूम ही हो गया। तो जो वॉल्यूम होता है टैंक का, वॉल्यूम होता है हमारे पास L into B into H. अब वॉल्यूम यहाँ नाइन दे रखा है, एल आपको एक्स दे रखा है, ये आपको वाई दे रखा है, ये आपको वन दे रखा है। तो यहाँ से एक्स वाई की वैल्यू आ गई आपके पास नाइन। ठीक है, अब ये आपके पास एक रिलेशन बन गया, इसका हम यूज़ करेंगे आगे क्वेश्चन सॉल्व करने में। यहाँ कह रहा है what is the cost of base. तो बेस की जब आप कॉस्ट निकालेंगे तो उसके लिए पहले बेस एरिया निकालोगे। अब बेस एरिया, बेस क्या है हमारे पास, रेक्टेंगुलर है। रेक्टेंगल का एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ, तो लेंथ और ब्रेड्थ को कर दोगे मल्टीप्लाई। अब क्योंकि एक्स वाई की वैल्यू हमारे पास नाइन यहाँ पर ऑलरेडी है तो आप इसको पुट कर सकते हो। ठीक है, ये आपके पास नाइन आ गया, नाइन मीटर स्क्वायर। और जो कॉस्ट है इसकी, बेस बनाने की कॉस्ट है सेवेंटी पर स्क्वायर मीटर, तो कॉस्ट कितनी बनेगी इसकी, नाइन को मल्टीप्लाई कर दोगे आप सेवेंटी से, नाइन सेवन द सिक्सटी थ्री, यानी सिक्स थर्टी रुपीज़ में इसका जो बेस है वो हो जाएगा तैयार। ठीक है, अब उसके बाद ये सेकंड पार्ट में कहता है कि what is the cost of making all the sides, इसकी जो चारों साइड्स हैं उसको बनाने में कितनी कॉस्ट लगेगी। तो पहले आप उसका एरिया देखो। सेकंड पार्ट में एरिया ऑफ साइड्स, तो साइड का एरिया होता है कर्व्ड सरफेस एरिया, मतलब टू एच इंटू में एल प्लस बी। तो एच की जगह तो वन है, एल की जगह एक्स है और बी की जगह वाई है। तो ये बन गया आपके पास two into x plus y. अब इसकी जब आप कॉस्ट निकालोगे तो इसको बनाने की कॉस्ट है rupees forty five per square metre, तो फोर्टी फाइव से इसको मल्टीप्लाई कर दो, तो फोर्टी फाइव टू ज़ा नाइन्टी एक्स प्लस वाई। अब यहाँ से आप एक्स या वाई किसी एक को आप चेंज कर लो। अब यहाँ वाई की वैल्यू है नाइन अपॉन एक्स, वो यहाँ पर पुट कर देते हैं तो ये बन जाएगा, क्योंकि आपको वेरी इसमें एक ही वेरिएबल में आंसर को छोड़ना है। अब x की वैल्यू हमारे पास नहीं है अभी, यहीं पर ही छोड़ देंगे, ये इसकी कॉस्ट आ गई। अब थर्ड पार्ट में कहता है C be the total cost of the tank then find the value of C. C की वैल्यू बतानी है, अगर आपको टोटल कॉस्ट निकालनी है तो ये हो जाएगा आपके पास सी एक्स टोटल कॉस्ट कितनी हो जाएगी, जो कॉस्ट आपको ये दे रखी है ये तो बेस की हो गई, इसके अंदर साइड की कॉस्ट ऐड कर देंगे नाइन्टी इंटू में X plus nine upon x. अब यहाँ पर इसका डेरिवेटिव करो, ये तो ज़ीरो हो जाएगा, नाइन्टी, एक्स का वन हो गया, इसका आ जाएगा minus nine upon x square. तो ये आपके पास यहाँ पर थर्ड पार्ट का आंसर तो यहीं पर ही ख़त्म हो गया, ठीक है, कॉस्ट आ गई, ये और वाला पार्ट चला जाएगा। अब इसमें पूछ रहा है कि for what value of C is minimum, तो उसके लिए डेरिवेटिव करो और उसको पुट करके ज़ीरो, इसको तो करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इसी को पुट कर दो, तो आ जाएगा one equals to nine upon x square, यानी एक्स स्क्वायर की वैल्यू आ गई नाइन, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपके पास थ्री, प्लस माइनस लेने की ज़रूरत नहीं है। अब इस वैल्यू पर बस चेक कर लेना है कि ये मिनिमम है या नहीं है, तो उसके लिए सेकंड डेरिवेटिव करेंगे। सेकंड डेरिवेटिव में नाइन्टी तो बाहर मल्टीप्लाई में ऐसे ही रहेगा, वन का जीरो हो जाएगा, इसका हो जाएगा एटीन अपॉन में एक्स क्यूब। अब यहाँ पर अगर एक्स की कोई भी वैल्यू डालोगे ग्रेटर देन जीरो ही आएगा, तो इसका मतलब सी मिनिमम होगी at x equals to three, तो एक्स की वैल्यू थ्री पर सी की वैल्यू मिनिमम आ जाएगी। उसके बाद चलते हैं इसकी नेक्स्ट केस स्टडी पे। अब यहाँ पर क्वेश्चन में इसने ये सारी चीज़ें आप यहाँ आपको ना स्टार्टिंग में बस ये इसने बता रखा है कि सिंकिंग फंड क्या होता है क्या नहीं होता, तो ये सब की हमें ज़रूरत नहीं है, हमें ज़रूरत यहाँ से है। यहाँ पर कह रहा है कि जो कॉस्ट मशीन की कॉस्ट है वो इतनी है, इफेक्टिव लाइफ इतनी है, स्क्रैप वैल्यू इतनी है, सिंकिंग फंड का जो रेट है अर्निंग का वो ये है, और expected cost of new machine है वो इतनी है। मतलब आपको जो पैसा इकट्ठा करना है वो न्यू मशीन के लिए इकट्ठा करना है, तीन लाख रुपए इकट्ठे करना है, लेकिन आपके पास जो मशीन है उसकी स्क्रैप वैल्यू आपको मिल रही है तीस हज़ार, तो जो अमाउंट आपको इकट्ठा करना है लोन लेने के लिए यहाँ पर, आ, यहाँ पर जो आपको पैसा इकट्ठा करना है, जो अमाउंट है उसके लिए आपको कितना पैसा चाहिएगा, तीन लाख में से तीस लाख में से सॉरी तीन लाख में से तीस हज़ार आपको माइनस कर देना है, तो आपको दो लाख सत्तर हज़ार रुपये के लिए सिंकिंग फंड एक बनाना है। टाइम आपको दे दिया उसने सात साल का, रेट आपको दे दिया पाँच परसेंट का, तो पूछता है what is the money required for a new machine after seven year, तो ये तो आपके पास आ गया फर्स्ट पार्ट का आंसर, ठीक है, टू लाख सेवेंटी थाउजेंड। उसके बाद जो इसका नेक्स्ट पार्ट है उसमें क्या कहता है, आपसे पूछता है what is the value of A I and N, और मैं पूछ रहा है ए की वैल्यू आपके पास ये आई गई, आई की वैल्यू पाँच परसेंट है, पाँच परसेंट मतलब जीरो पॉइंट जीरो फाइव, एन कितने साल है, सात साल, तो एन की वैल्यू सात ही रहेगी क्योंकि इंटरेस्ट जो है वो ईयरली काउंट हो रहा है, तो एन की वैल्यू आपको सेवन ही रखनी है।
अब फर्स्ट पार्ट में आपसे पूछ रहे हैं what is the money required for a new machine after seven year. सात साल बाद जब मशीन खरीदने जाओगे तो आपको कितना पैसा चाहिए? तो मशीन तो तीन लाख की है, तो तीन लाख चाहिए। What is the value of A. अब जो फंड आप इकट्ठा कर रहे हो उसमें ए क्या है? ए तीन लाख नहीं रखना, ए रखना है आपको दो लाख सत्तर हज़ार। आई कितना है? पाँच परसेंट, पाँच परसेंट का मतलब हो गया जीरो पॉइंट जीरो फाइव। एन कितना है? सेवन है। What formula will you use to get the request amount, मतलब आपको सिंकिंग फंड का फार्मूला लगाना है, तो सिंकिंग फंड का फार्मूला लिख दो, A equals to R one plus I raise to power N minus one divided by I. उसके बाद कहता है what amount should the company put into a sinking fund earning five percent per annum to replace the machine after useful life. अब सिंकिंग फंड में आपको पैसा इकट्ठा कितना करना है मशीन के लिए, तो अमाउंट आपको दे रखा है उसने टू लाख सेवेंटी थाउजेंड का। अब आपको कितना पैसा उसमें डालना है हर बार, वो ए आर आपको निकालना है। वन प्लस आई आपको जीरो पॉइंट जीरो पाँच दे ही रखा है, टाइम आपके पास सेवन ईयर का है, डिवाइडेड बाय जीरो पॉइंट जीरो फाइव। इसको यहाँ मल्टीप्लाई कर दो, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच दूनी दस और तीन तेरह, दो प्लेस के बाद ये आ गया। आर आपको निकालना है, इसकी वैल्यू आपको दे रखी है one point four zero seven minus one, इसमें से आप इसको माइनस करोगे तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट फोर जीरो सेवन और आर की वैल्यू आप निकालेंगे तेरह हज़ार पाँच सौ को डिवाइड करना है जीरो पॉइंट फोर जीरो सेवन से। अब तेरह हज़ार पाँच सौ को जब आप डिवाइड करोगे तो आ जाएगा three three one six nine, three three one six nine point six five और फाइव थ्री। इतना आपको अमाउंट उसमें हर बार जमा करना है ताकि आपके पास ये पैसा इकट्ठा हो जाए। और इसी क्वेश्चन के साथ ही ये पेपर हम यहाँ पर फिनिश करते हैं। अब आप चेक कर सकते हैं कि आपने कितनी गलतियाँ करी हैं, कितना आपने सही करा है, ठीक है। एक प्रैक्टिस आपके ही हो गई है आई होप, और जो जो आपको लगता है कि कमियाँ भी रह गई हैं उसको अब आप ठीक कर सकते हो। आपके पास कल का दिन है, तो कोशिश करो कि आप उसमें उसको ठीक कर सको। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.